सकती है, वास्तव में बहुत दुर्लभ है। गांधी जी ने कहा, यह एक खुशीप्रद संयोजन है कि जो दोस्त मुझे परिचित करा रहा था, उसने गलती से सच कह दिया है। पिछले कुछ वर्षों में कस्तूरबा ने सचमुच मेरी माँ बन ली है। एक समय वह मेरी पत्नी थी, लेकिन अब वह मेरी माँ है। इसे साथ में हो सकता है। अगर पति और पत्नी मिलकर अपने सेक्सुअल जीवन की जांच करने में थोड़ी मेहनत करें, तो वे दोस्त बन सकते हैं और एक दूसरे को सेक्स को परिवर्तित करने में मदद कर सकते हैं। और उस दिन जब पति और पत्नी सेक्स को परिवर्तित करने में सफल होते हैं, उनके बीच एक आभासनीय कृतज्ञता की भावना उत्पन्न होती है। लेकिन आजकल पति और पत्नी के बीच कुछ भी नहीं है, केवल सूक्ष्म और जन्मजात शत्रुता है। एक स्थिर मित्रता कभी नहीं है, हमेशा एक शांति नहीं। जब पति और पत्नी प्रत्येक दूसरे के सेक्सुअल इच्छाओं को परिवर्तित करने के रूप में सेवा करते हैं, तो उनके बीच एक गहन पूर्णता की भावना उत्पन्न होती है। जब वे एक दूसरे के साथ उत्कृष्टता में, सेक्स के परिमुक्ति में साथी बन जाते हैं, तो एक सच्ची मित्रता का फूल खिलता है। उस दिन पुरुष महिला के प्रति आदर से भरा होता है, क्योंकि उसने उसको विषय संप्राप्ति से मुक्ति प्राप्त करने में सहायता की है। उस दिन महिला पुरुष के प्रति कृतज्ञता से भरी होती है, क्योंकि उसने उसको आवेग से मुक्त कर दिया है। उस दिन से वे प्यार के सच्चे संरेखण में रहते हैं और अब और लालसा में नहीं। यह उस यात्रा का प्रारंभ है जिससे पति अपनी पत्नी के लिए भगवान बन जाता है और पत्नी अपने पति के लिए देवी बन जाती है। लेकिन यह संभावना विषाक्त हो गई है। मैंने कल कहा था कि मैं सेक्स का एक बड़ा शत्रु हूँ। मेरा मतलब यह नहीं है कि मैं सेक्स को दोषी ठहराता हूँ या निंदा करता हूँ। मैंने इसे चिंताजनक रूप से कहा, पारमार्थिकता की दिशा में मार्गदर्शन के रूप में, यह संकेत करने के रूप में कि इच्छा को कैसे परिवर्तित किया जा सकता है। मैं सेक्स का शत्रु हूँ उस अर्थ में कि मैं कोयले को ही हीरे में परिणामित करने का पक्षपात करता हूँ। मैं सेक्स को परिवर्तित करना चाहता हूँ। इसे कैसे किया जा सकता है? इसकी प्रक्रिया क्या है? मैं कहता हूँ कि एक और दरवाज़ा खोला जाना चाहिए, एक नया दरवाज़ा। जब एक बच्चा पैदा होता है तो सेक्स तुरंत सामने नहीं आता। शरीर ऊर्जा जमा करता है, कोशिकाएं बल प्राप्त करती हैं, और इसके पूर्ण विकसित होने से पहले अब भी समय है। ऊर्जा धीरे धीरे स्वयं को एक दरवाजे की ओर धकेलेगी और फिर वह चार पैदवार्षिकी से बंद दरवाजे में प्रवेश करेगा और यह बच्चे का सेक्स के विश्व में परिचय है।
एक बार जब एक दरवाज़ा खुला हो जाता है, एक नए दरवाजे को खोलना काफी कठिन होता है। जीव शक्ति की स्वभाव के कारण व्यक्ति का पूरा जीवन ऊर्जा, पूरा शक्ति जिस दिशा में वहन किया गया है, उसी दिशा में दौड़ता है। एक बार गंगा ने अपना मार्ग स्थापित कर लिया है तो वह उसी के मार्ग पर बहती रहती है, वह प्रतिदिन नया मार्ग नहीं खोजती है। ताजगी से पानी रोजाना बह सकता है, लेकिन यह हमेशा उसी चैनल के माध्यम से होगा। उसी रूप में मनुष्य की जीव शक्ति एक अपना मार्ग खोदती है और फिर उस पर चलती रहती है। यदि मनुष्य को यौनता से ठीक होना है तो सेक्स के दरवाजे खुलने से पहले नए दरवाजे खोलना बहुत महत्वपूर्ण है। वह नया दरवाजा की कोमल वय के दौरान ध्यान करना सिखाया जाना चाहिए, उसे ध्यान में शिक्षित करना चाहिए।
प्रत्येक बच्चे को उसका ध्यान है।
सेक्स के खिलाफ गलत शिक्षाएं समाप्त की जानी चाहिए और ध्यान को सिखाया जाना चाहिए। ध्यान एक सकारात्मक दरवाजा है, यह एक उच्च खिड़की है। सेक्स और ध्यान के बीच एक चयन किया जाना चाहिए और ध्यान उत्कृष्ट विकल्प है। सेक्स को निंदित न करें, बच्चों को ध्यान करना सिखाएं। बच्चों को सेक्स के बारे में शिक्षा देने के खिलाफ होना केवल उन्हें इसके अस्तित्व की सूचना देता है और यह एक अत्यंत खतरनाक दृष्टिकोण है। बाद में यह अपरिपक्व यौनता के विकृतियों की ओर बढ़ता है। अभी तक जब कोई दरवाज़ा खुला नहीं है, जब दोनों दरवाजे बंद हैं, जब ऊर्जा अब भी सुरक्षित है, किसी भी दरवाजे को धकेला जा सकता है, लेकिन सेक्स के खिलाफ इस समय समय पर घूमना सेक्स के दरवाजे पर खड़खड़ाहट की तरह है। एक लचीला युवा पौधा किसी भी दिशा में मोड़ा जा सकता है, यह स्वयं ही विनम्रता से झुक सकता है। लेकिन जब यह बढ़ता है तो यह कठोर हो जाता है। यदि आप उसे फिर मोड़ने का प्रयास करते हैं तो यह अविरूप हो जाएगा, यह टूट जाएगा। यहाँ मामला वैसा ही है। ध्यान की स्थिति को प्राप्त करना जब कोई व्यक्ति बड़ा हो रहा है, यह बहुत कठिन है। बड़े लोगों को योग्यता करने का प्रयास करना उनका जीवन के समाप्त होने के बाद बीज बोने जाने के बराबर है। ध्यान के बीज को आसानी से बच्चों में बोए जा सकता है, लेकिन मनुष्य जैसा कि वह है, अपने जीवन के अंत की ओर ही ध्यान में रुचि दिखाता है। वह फिर ध्यान और योग के बारे में पूछता है जब उसकी ऊर्जा कम हो गई होती है, जब सभी प्रगति की संभावनाएं सूख गई होती है।
तभी उसे ध्यान और योग के बारे में पूछता है। वह स्वयं को सुधारना चाहता है, जब पानी पहले ही बह चुका है, जब परिणामित होना बहुत कठिन है। कब्र में एक पैर से मौदू करने वाला व्यक्ति पूछता है कि क्या ध्यान के माध्यम से मुक्ति प्राप्त की जा सकती है। यह अजीब है। यह धारणा पूरी तरह विचित्र है। इस ग्रह को कभी शांति में नहीं हो सकता जब तक हम हर युवा मन में ध्यान की यात्रा शुरू नहीं करते। लेकिन उससे कुछ हासिल होने की आशा उन लोगों के साथ व्यर्थ है जो मार्ग के अंत में है, जो अपने जीवन के सायंकाल में है। यदि उन्होंने इसे कोशिश की जाए तो यह बड़े प्रयास की मांग करेगा और इसके अलावा बहुत फायदे का भी नहीं होगा। लेकिन यह पहले किया जा सकता था जब जीवन में इसके लिए इतनी प्रयास की आवश्यकता नहीं होती थी। तो सेक्स के परिवर्तन की दिशा में पहला कदम छोटे बच्चों में ध्यान की शुरुआत करना है, उन्हें शांत रहना और अपने ख्यालों को रखने की प्रशिक्षण देना, उन्हें चुप रहना सिखाना और उन्हें नोमाइंड की स्थिति के बारे में जागरूक करना। हालांकि बच्चे वयस्क मानकों के अनुसार पहले से ही शांत और शांतिपूर्ण होते हैं, अगर उन्हें सही दिशा में मार्गदर्शन किया जाए और उन्हें प्रतिदिन थोड़ी देर के लिए भी चुप और स्थिरता का अभ्यास करने के लिए सिखाया जाए, तो उनके चौदह वर्ष से पहले एक नया दरवाज़ा खुल जाएगा। तब जब सेक्स सामने आता है, जब ऊर्जा उभरती है और बहने के लिए तैयार होती है, यह पहले ही खुले दरवाजे के माध्यम से बह जाएगी। उन्होंने पहले ही ध्यान की शांति, आनंद, खुशी, अकालपन और अहंकारहीनता को महसूस कर लिया होगा सेक्स के अनुभव से बहुत पहले। यह उनकी ऊर्जा को गलत मार्गों में नहीं जाने देगा, यह उसे सही मार्ग पर प्रवृत्त करेगा। शांति की शिक्षा देने की बजाय हम बच्चों को सेक्स से घृणा करने की शिक्षा देते हैं। सेक्स पाप है, सेक्स गंदा है, हम कहते हैं। हम उन्हें यह कहते हैं कि यह बुरा और बुरा है, हम कहते हैं कि यह नरक है। लेकिन नामकरण वास्तविक स्थिति को बदलने में कुछ भी नहीं करता है। बरलाइव बच्चे उत्सुक हो जाते हैं, उन्हें ज्यादा जानने की इच्छा होती है इस नरक, इस बुराई, इस गंदे चीज के बारे में जो उनके माता-पिता और शिक्षकों को डरा देती है और पैनिक में डाल देती है।
बहुत ही छोटे समय में ही।
बच्चे यह जान लेते हैं कि उनके माता-पिता खुद भी उसी काम में लगे हुए हैं। रात दिन उनके माता-पिता वही काम कर रहे हैं जिसे उन्हें कुछ भी नहीं पता होना चाहिए। इस तथ्य की खोज का त्वरित और स्वच्छ परिणाम उनके माता-पिता के प्रति उनकी आदर भावना का अंत होता है। आधुनिक शिक्षा नहीं जिम्मेदार है, जैसा कि सामान्य रूप से माना जाता है, माता-पिता इसके लिए दोषी हैं।
बच्चे जल्दी ही इस परोक्षता को ध्यान में लेते हैं। उन्हें जल्दी ही पता चलता है कि उनके माता-पिता पूरी तरह से उसी चीज में डूबे हुए हैं जिसे उन्हें नफरत करने के लिए सिखाया जा रहा है। बच्चे बहुत तीक्ष्ण अवलोकनकर्ता होते हैं। उन्हें यह दिखाई देता है कि आपका रात्रि जीवन आपके दिनचर्या से भिन्न है, कि आपकी उपदेशना और आपकी अमल में व्यापक अंतर है। वे देखते हैं कि घर में क्या हो रहा है। वहाँ कुछ भी हो जो पिताजी को गंदा और माताजी को बुरा कहते हैं, वे देखते हैं कि घर में उसी चीज की प्रगति हो रही है। वह समझते हैं कि क्या हो रहा है और इसके कारण अपने माता-पिता के प्रति सभी श्रद्धाभाव को खो देते हैं। माता-पिता चालाक, कपटी होते हैं, बच्चे निष्कर्षा निकालते हैं। और ध्यान दें, जिन बच्चों की आदर भावना में हानि हो जाती है, वे कभी भी ईश्वर में कोई विश्वास नहीं कर सकते। बच्चों का पहला धारा सरमय उनके माता-पिता के माध्यम से होता है। यदि यह विश्वास टूट जाए तो वे निश्चित रूप से नास्तिक बढ़ेंगे। बच्चों का पहला ईश्वर में पहचान माता-पिता की ईमानदारी में होती है और यदि वह कल्पना साबित होती है तो उन्हें ईश्वर की ओर मोड़ना कठिन होगा। उनके और ईश्वर के बीच का संबंध टूट जाएगा क्योंकि उनके पहले देवता उनको धोखा दे गए, क्योंकि उनकी माँ और पिताजी अंधीकृत हो गए। आज आधुनिक युवा पीढ़ी ईश्वर के अस्तित्व को नकारती है, मुक्ति के विचार को हंसी में उतारती है और धर्म को बकवास कहती है, न कि यह उन्होंने स्वयं खोज की है और इसलिए अपने खुद के निष्कर्ष पर पहुंची है, बल्कि उनके माता-पिता के इस धोखाधड़ी कारण। उनके माता-पिता ने उन्हें निराशावाद की जिंदगी में निर्वासित कर दिया है। यह धोखा का एहसास इस बात के कारण हुआ है कि उनके बड़ों ने सेक्स को गलत रूप से प्रतिष्ठानित किया है। उन्हें खुलकर समझाया जाना चाहिए कि सेक्स जीवन का हिस्सा है, कि हम सभी सेक्स से उत्पन्न होते हैं और कि सेक्स उनके जीवन का भी हिस्सा है। इससे उन्हें यह समझने में मदद होगी कि उनके माता-पिता का व्यवहार सही संदर्भ में है और जब वे बड़े होकर खुद जीवन का अनुभव करेंगे तो उन्हें अपने माता-पिता की ईमानदारी के प्रति श्रद्धाभाव से भरा रहेगा। एक बच्चे में इस विश्वास और श्रद्धा की इस शुरुआत से धार्मिक जीवन का नींव रखा जाएगा। आज के बच्चे संदेह करते हैं कि उनके माता-पिता दुर्बल हैं, इसलिए युवा और बड़े पीढ़ी के बीच वर्तमान में विचारशीलता का टकराव है।
सेक्स की दमन ने पति को पत्नी से अलग किया है और बच्चों को उनके माता-पिता के खिलाफ कर दिया है। हमें इस सेक्स की दमन की आवश्यकता नहीं है, सेक्स की स्पष्टीकरण की आवश्यकता है। जैसे ही बच्चे परिपक्व होते हैं, जैसे ही उनमें जिज्ञासा होती है, माता-पिता को उनके सामने जीवन के मुख्य तथ्यों को सुलझा देना चाहिए एक स्वादिष्ट तरीके में। यह करना चाहिए इससे पहले कि बच्चे अनावश्यक या हानिकारक जिज्ञासा को पैदा करने लगे, इससे पहले कि वे उन्हें गलत स्थानों पर अपनी जिज्ञासाएं संतोषित करने की दिशा में ले जाएं। अन्यथा, जैसा कि आजकल का स्थिति है, बच्चे वह जो जानना चाहते हैं वह गलत लोगों से पता लगाते हैं, उन्हें असामान्य परिस्थितियों में और खतरनाक प्रयासों के माध्यम से पता लगता है। ये तरीके हानिकारक और नाशक होते हैं। इन परिणामों से उन्हें जीवन भर दुख और पीड़ा होती है और अंत में बच्चों और उनके माता-पिता के बीच एक लज्जा और गोपनीयता की दीवार होती है। माता-पिता कभी भी अपने बच्चों के सेक्स जीवन के बारे में नहीं जानते, जैसा कि बच्चे अपने माता-पिता के सेक्स जीवन के बारे में अनजान होते हैं। इस छुपे छुपाए का खेल से होने वाली परायापन बहुत ही खतरनाक है। बच्चों को सेक्स के बारे में सही शिक्षा दी जानी चाहिए, उन्हें सही शिक्षा मिलनी चाहिए।
दूसरी बात बच्चों को
ध्यान करना सिखाया जाना चाहिए, कैसे शांत, शांतिपूर्ण, चुपचाप रहना, कैसे उन्हें नोमाइंड की स्थिति तक पहुंचने का तरीका होता है। बच्चे इसे बहुत जल्दी सीख सकते हैं। हर घर में एक निर्धारित कार्यक्रम होना चाहिए जो बच्चों को चुपके से आने में मदद करे, और यह संभव होगा जब आप माता-पिता भी उनके साथ अभ्यास करें। प्रतिदिन एक घंटे की चुप्पी को सभी लागू करना चाहिए। यदि आवश्यक हो भोजन को छोड़ना भी चाहिए, लेकिन सभी लागू करना चाहिए कि हर रूप में एक घंटे की चुप्पी का पालन किया जाए। जिस घर में दैहिक तौर से एक घंटे की चुप्पी का पालन नहीं होता है, उसे घर भी नहीं कहा जा सकता है, वह परिवार भी नहीं कहलाता है। प्रतिदिन की एक घंटे की चुप्पी ऊर्जा को संरक्षित करेगी और फिर चौदह साल की आयु में यह एक आंतरिकता में उभरेगा और ध्यान के दरवाजे को खोलेगा, उस ध्यान की स्थिति में जहां मन समयहीनता और अहंकारहीनता को छूता है, जहां उसने आत्मा को झलकता है, जहां उसने परमात्मा को झलकता है। इस सुप्रीम से मिलन से पहले यौवन के बाद यह लुब्धता को रोक देगा। ऊर्जा ने एक बेहतर, अधिक आनंदमय, अधिक उच्च पथ पा लिया होगा। इस प्रक्रिया में ब्रह्मचर्य की कोई भी प्रक्रिया यौवन को अतीत करना और रास्ता ध्यान है।
दूसरा मौलिक है प्रेम। बच्चों को शिशुता से ही प्रेम सिखाया जाना चाहिए। सामान्य भय यह है कि प्रेम सिखाना मनुष्य को यौन के लबीरिंथ में ले जाएगा, लेकिन यह भय बेतुका है। यौन को सिखाना मनुष्य को प्रेम में ले जा सकता है, लेकिन प्रेम सिखाना कभी उसे यौनता में खींच नहीं लेगा। सच्चाई आम धारणा के खिलाफ है। यौन की ऊर्जा प्रेम में बदल जाती है। एक आदमी वही प्रेम उन चारों ओर फैला सकता है जितना कि उसके भीतर बढ़ता है। जो प्रेम से रिक्त हैं, वे यौन से भरे होते हैं और वे यौनमय बने रहते हैं। जितना किसी आदमी में प्रेम नहीं है, उतना ही वह नफरत करेगा। किसी आदमी के जीवन में प्रेम की कमी होती है, उतनी ही उसकी जीवन में कुटिलता होगी। और जो लोग प्रेम रहित हैं, वे उसी दर्जे की ईर्ष्या से भरे होते हैं। जो आदमी प्रेम कम करता है, उतना ही उसे कलह पता है। लोग परेशान और असुखी होते हैं उनके जीवन में प्रेम की कमी के अनुपात में। और जो आदमी चिंता, ईर्ष्या, अहंकार, झूठ और इस प्रकार की कच्ची, गंदी और नीच संवेगों में डूबा होता है, उसकी ऊर्जा कमजोर हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी, वह हमेशा तनाव में रहेगा। और इस कच्चे, कच्चे, नीचे और नीचे समूह की भावनाओं का एकमात्र उदाहरण यौन है। प्रेम ऊर्जाएं परिवर्तित करता है। प्रेम तरंगी, रचनात्मक, प्रवाही होता है, यह पूरा करता है। और प्रेम की संतुष्टि सेक्स के माध्यम से प्राप्त की जाने वाली से कहीं गहरी और कहीं अधिक मूल्यवान होती है। जो व्यक्ति जानता है कि तृप्ति कभी भी किसी परिवर्तन की तलाश नहीं करेगा, ठीक वैसे ही जैसा कि वह आभूषण हासिल करने वाला व्यक्ति कभी पत्थरों की खोज नहीं करेगा। लेकिन नफरत से भरा हुआ व्यक्ति कभी भी संतुष्टि नहीं पा सकता। वह हमेशा बेचैन रहता है, वह अपने मार्ग में सब कुछ नष्ट करता है। और विनाश कभी भी खुशी नहीं लाता, केवल सृष्टि ही किसी को संतुष्टि की भावना से सिरपट्टित कर सकती है। ईर्ष्या से भरा हुआ व्यक्ति लड़ाई और प्रतिस्पर्धी है, लेकिन ऐसा होना कभी भी संतुष्टि नहीं लाता है। एक आक्रमणकारी व्यक्ति केवल दूसरों पर हमला करता है। आनंद केवल देकर ही प्राप्त किया जा सकता है, कभी नहीं लेकर। दृष्टि में सब कुछ पकड़ना और जमीन पर सब कुछ संग्रहित करना कभी भी मानसिक शांति नहीं लाएगा, लेकिन इसे देकर उपयुक्त वितरण के माध्यम से ही प्राप्त किया जा सकता है। एक उत्कृष्ट पथ पर चलने वाले व्यक्ति वह है जो शक्ति की परवाह नहीं कर रहे हैं, बल्कि प्रेम की खोज में है। वे जिन्होंने प्रेम को कहीं भी और हर जगह वितरित किया है, उन्हें उच्च आनंद में जीने वाले हैं।
जैसा कि किसी आदमी में प्रेम है, वैसा ही संतुष्टि का आदान प्रदान, गहरी संतोष, आनंद, साधन की भावना है जिसे वह अपने हृदय के हृदय में पालेगा। ऐसे एक प्रबुद्ध व्यक्ति को यौनता के साथ परेशान होने की चिंता नहीं होगी, उसे इसकी दिशा में देखने के लिए कोशिश करने की भी आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि संतुष्टि और आनंद सेक्स में प्रतिद्वंद्वी से प्रतिस्थापित हमेशा प्रेम से उपलब्ध है। अगला आदान प्रदान पूर्णता की ओर बढ़े। हमें प्रेम की पूजा करनी चाहिए, हमें प्रेम देना चाहिए, हमें प्रेम में जीना चाहिए। लेकिन केवल अन्य मनुष्यों से प्रेम करना खेल का नाम नहीं है। प्रेम में समर्पित रहना है, अपने पूरे व्यक्तित्व को प्रेम से पुनर्निर्मित करना है। मैं प्रेम में पूर्ण शिक्षा की बात कर रहा हूँ। हमें एक पत्थर को दोस्त की तरह उठा सकना चाहिए, हमें एक शत्रु के साथ हाथ मिला सकना चाहिए, जैसे कि हम एक दोस्त के हाथ पकड़ रहे हैं।
कुछ लोग सामग्री से।
प्रेम भाव से व्यवहार करते हैं, जबकि कुछ लोग दूसरे व्यक्तियों के साथ वह प्रकार का व्यवहार करते हैं जो जीवहीन वस्तुओं को भी प्रदान नहीं किया जाना चाहिए। एक आदमी जो नफरत में पूर्ण रहता है, वह मानव जीवन को जीवहीन वस्तुओं के समान मानता है, लेकिन प्रेम भरे हुए व्यक्ति ने हर वस्तु को छूने में एक व्यक्तिगतता, व्यक्तित्व को भी समर्पित किया है। एक विद्वान यात्री एक प्रसिद्ध फकीर को देखने आया। किसी कारण से व्यक्ति को परेशान था, संभवत कठिन यात्रा के कारण, और उसने गुस्से से अपने जूते की शोलेस को खोल दिया, अपने जूतों को एक कोने में छोड़ दिया और दरवाजे को एक भारी ठक से खोल दिया। क्रोध में एक व्यक्ति अपने जूते उतारेगा जैसे कि जूते उसके सबसे बड़े दुश्मन हों। वह दरवाजे को ऐसे ही खोलेगा जैसे कि उसमें और उसके बीच में बड़ा दुश्मनी हो। आदमी ने दरवाजे को खोला, अंदर गया और फकीर को श्रद्धांजलि अर्पित की। फकीर ने कहा, नहीं, मैं तुम्हारा आदर स्वीकार नहीं करता। पहले दरवाजे और जूतों से माफी मांगो। तुम्हें क्या हुआ? उसने पूछा। एक दरवाजे को माफ क्यों करूं और एक जोड़े जूतों को? क्या वे जीवित हैं? फकीर ने उत्तर दिया, तुमने उन जीवहीन वस्तुओं पर अपने क्रोध को बाहर निकालने पर विचार नहीं किया। तुमने जूते को ऐसे नीचे फेंका कि ऐसा कुछ गुनाही हो गया हो, और तुमने दरवाजे को इस प्रकार खोला कि यह तुम्हारा शत्रु लगता था।
जब तुम उनकी व्यक्तिगतता को मानते हो और उन पर अपना क्रोध निकालते हो तो तुम्हें भी उनसे क्षमा मांगने के लिए तैयार होना चाहिए। कृपया जाकर उन्हें अपनी माफियाद अर्पित करें, अन्यथा मुझे तुम्हारे साथ इस संवाद को जारी रखने का इरादा नहीं है। यात्री ने सोचा कि चर्चा को इस प्रकार के छोटे से मामले पर खत्म करना अव्वल होगा, इसलिए उसने जूतों के पास जाकर जोड़ी हुई हाथों से कहा, मित्रों, मुझे मेरी असभावता के लिए क्षमा करो। दरवाजे के लिए उसने कहा, माफ करो, तुम्हें ऐसे गुस्से में धकेलना एक गलती थी। उसके लिए कैसा एक क्षण था। उस यात्री ने अपनी जीवनी में लिखा है कि शुरू में उसको बहुत ही ऊबकी सी आई, लेकिन जब उसने माफी मांगना समाप्त किया तब उसमें कुछ नया उजागर हुआ था। उसने इतनी शांति, इतनी धैर्य, इतनी शांति महसूस की। यह उसकी सबसे आश्चर्यजनक कल्पना से परे था कि एक व्यक्ति कैसे इतना शांत, इतना संग्रहित और इतना आनंदमय महसूस कर सकता है, बस एक दरवाजे और एक जोड़ी जूते से माफी मांगकर। उसने जब अपनी माफी मांगी तब वह फकीर के पास बैठा और फकीर हंसते हुए बोले, अब ठीक है, अब तुम ट्यून हो गए हो, अब हम बात कर सकते हैं। अब तुमने कुछ प्रेम दिखाया है और भारीता से मुक्त हो गए हो। अब हमारे बीच एक संबंध हो सकता है। सिद्धांत यह नहीं है कि केवल मानवों से ही प्रेम करना चाहिए, यह पूर्णता से प्रेम से भरा होने का सवाल है। कहना कि किसी को अपनी माँ को प्रेम करना चाहिए गलत है, यह एक गुमराही है। यदि एक पिता अपने बच्चे से कहे कि वह उसे सिर्फ इसलिए प्रेम करे क्योंकि वह उसका पिता है, तो यह धोखा है, वह प्रेम के लिए कारण दे रहा है। उसी तरह से अगर किसी माँ ने अपने बच्चे से कहा कि वह उसे सिर्फ इसलिए प्रेम करे क्योंकि वह उसकी माँ है, तो यह एक आत्मसात्कार है। जिस प्रेम के साथ क्योंकि और इसलिए की स्ट्रिंग्स जुड़ी होती हैं, उसे गलत रूप से प्रेम कहा जाता है। प्रेम को कारण सहित होना चाहिए, इसे किसी कारण से नहीं बोझित किया जाना चाहिए। माँ कहती है, मैंने तुम्हारा ध्यान रखा, मैंने तुम्हें पलना पोषण किया, इसलिए मुझसे प्रेम करो, वह एक कारण दे रही है और वहाँ प्रेम समाप्त हो जाता है। यदि एक बच्चा मजबूरी से कुछ प्रेम दिखा दे तो शायद वह इसलिए हो सकता है कि वह उसकी माँ है, लेकिन प्रेम सिखाने का उद्देश्य यह नहीं है कि बच्चे को किसी कारण से प्रेम व्यक्त करने के लिए मजबूर किया जाए, बल्कि एक ऐसे वातावरण की सृष्टि की जाए जिसमें बच्चा पूर्ण प्रेम से भरा रहे।
आपको यह घर लाना चाहिए कि एक बच्चे की विकास, उसका पूरा व्यक्तित्व, उसका संपूर्ण भविष्य इस खुशी के में होने पर निर्भर करता है कि वह किसी भी व्यक्ति या वस्तु के प्रति प्रेम के इस आनंद में कितना सामर्थ्य है, चाहे वह कोई पत्थर हो, कोई मानव हो, कोई फूल हो, कोई जानवर हो, चाहे जो कुछ भी हो। बिंदु यह नहीं है कि केवल किसी जानवर या फूल या उसकी माँ या कोई और को प्रेम करना, पूरा मामला यह है कि बच्चा पूर्ण प्रेम से भरा रहे। इस पर ही नहीं उसका भविष्य ही, बल्कि मानव जाति का भविष्य भी निर्भर करता है। एक व्यक्ति के जीवन में आनंद और खुशी के के भविष्यशास्त्री संभावनाएं इस बात पर निर्भर करती हैं कि उसके भीतर कितना प्रेम है। एक प्रेम भरा व्यक्ति सेक्सुअलिटी से भी मुक्त हो सकता है। लेकिन हम प्रेम नहीं बांटते, हमारे पास प्रेम के लिए कोई उत्साह एक व्यक्ति एक व्यक्ति से प्रेम कर सकता है और एक और को उसी समय घृणा कर सकता है।
क्या आपको लगता है कि नहीं है?
नहीं, यह असंभव है। एक प्रेम भरा व्यक्ति जब वह अकेला होता है भी प्रेम से भरा होता है, क्योंकि प्रेम उसकी प्राकृतिकता है, यह उसके संबंध से संबंधित नहीं है। एक गुस्से वाले व्यक्ति को जब वह अकेला होता है तो वह गुस्सा करता है। नफरत भरे व्यक्ति को जब वह अकेला होता है तो वह नफरत करता है। एक ऐसे व्यक्ति को देखें जब वह अकेला होता है और आप उसका क्रोध महसूस करेंगे, हालांकि उस समय वह किसी विशेष व्यक्ति के पास अपना क्रोध दिखा रहा हो सकता है। उसके पूरे अस्तित्व से केवल नफरत, क्रोध से भरा हुआ है। उल्टे, यदि आप एक प्रेम भरे व्यक्ति को देखें तो आप उसे प्रेम से भरा हुआ महसूस कर सकते हैं, हालांकि वह अकेला होता है। जंगल में खिलते हुए फूल अपनी सुगंध फैलाते हैं, चाहे कोई हो उन्हें महसूस करने वाला या नहीं, चाहे कोई वहां से गुजर रहा हो या नहीं। सुगंध फैलाना एक फूल की प्राकृतिकता है। यह भ्रांति में न रहें कि एक फूल अपनी सुगंध केवल आपके लिए ही फैलाता है। लोग सिर्फ प्रेम से भरे होना चाहिए, यह इस पर नहीं निर्भर करना चाहिए कि किसके साथ। लेकिन प्रेमी चाहता है कि प्रिय उसे केवल उसी से प्रेम करे, किसी और से नहीं। मुझसे ही प्रेम करो, वह कहता है, लेकिन उसको यह पता नहीं है कि जो लोग सभी से प्रेम नहीं कर सकते, वह किसी से भी प्रेम नहीं कर सकते। पत्नी कहती है कि उसके पति को केवल उसी से प्रेम करना चाहिए और किसी और को स्नेह नहीं दिखाना चाहिए, लेकिन उसे यह नहीं समझती कि ऐसा प्रेम झूठा है और उसने इसे ऐसा होने का कारण बनाया है। एक पति जो हमेशा प्रेम से भरा नहीं रहता है, वह अपनी पत्नी के प्रति प्रेम भी कैसे कर सकता है?
प्रेम होना जीवन की स्वाभाविकता है। किसी व्यक्ति के प्रति पूर्ण प्रेम और सभी के प्रति प्रेम ही न होना संभव है। लेकिन मानवता ने इस सरल सत्य को देख नहीं पाया है। पिता बच्चे से कहते हैं कि वह उससे प्रेम करें, लेकिन क्या कभी उन्होंने बच्चे को सिखाया है कि घर में जो बूढ़ा सेवक है उससे प्रेम करें? क्या वह भी एक आदमी नहीं है? सेवक बूढ़ा हो सकता है, लेकिन वह किसी के पिता भी हो सकता है। नहीं, वह केवल एक सेवक है और इसलिए उसके प्रति शिष्टाचार या प्रेम दिखाने का कोई प्रश्न नहीं है। लेकिन यह पिता यह नहीं समझते हैं कि जब वह बूढ़ा हो जाएगा तो उसके बेटों से अगर उसे कोई स्नेह नहीं दिखाएगा तो वह शिकायत करेगा। उनके बेटे पूर्ण प्रेम से भरे होते तो वे भी अपने बूढ़े पिता की पूजा करते। प्रेम एक रिश्ता नहीं है, प्रेम एक मानसिक स्थिति है। यह एक व्यक्ति के व्यक्तित्व का एक आवश्यक घटक है। इसलिए प्रेम की शिक्षा में दूसरे चरण का मौखिकारी है कि बच्चे को सिखाएं कि वह सभी से प्रेम करें। यदि एक बच्चा एक पुस्तक को सही ढंग से भी नहीं रखता है तो उसका ध्यान इस तथ्य पर आकर्षित किया जाना चाहिए कि ऐसा करना उचित नहीं है। उसे यह बताया जाना चाहिए कि अगर वह पुस्तक के साथ ऐसा व्यवहार करता है तो लोग उसके बारे में क्या सोचेंगे। यदि आपने अपने कुत्ते के साथ भी क्रूरता की है तो यह आपके व्यक्तित्व में कमी की ओर संकेत है। यह यह सिद्धांतित करता है कि आप में प्रेम की कमी है और जो भी पूर्ण प्रेम के बिना है वह सच्चा आदमी नहीं है। मैं एक फकीर की कहानी याद करता हूँ जो एक छोटे से झोपड़ी में रहता था। एक रात लगभग मध्यरात्रि को बारिश तेज बारिश हो रही थी और फकीर और उसकी पत्नी सो रहे थे। अचानक दरवाजे पर खटखटाहट हुई, कोई आश्रय चाहता था। फकीर ने अपनी पत्नी को जगाया। कोई बाहर है, उसने कहा। कोई यात्री, कोई अज्ञात दोस्त। क्या आपने ध्यान दिया है? उन्होंने कहा, कोई अज्ञात दोस्त जिन्हें आप जानते भी नहीं, उनसे तुम दोस्ती तक नहीं करते। उनका दृष्टिकोण प्रेम का था। फकीर ने कहा, बाहर कोई अज्ञात दोस्त है, कृपया दरवाजा खोलो। उनकी पत्नी ने कहा, जगह नहीं है, हम दोनों के लिए भी पर्याप्त जगह नहीं है। एक और व्यक्ति कैसे आ सकता है?
फकीर ने जवाब दिया, मेरी प्यारी, यह एक धनी व्यक्ति का महल नहीं है। यह और भी छोटा नहीं हो सकता। एक धनी व्यक्ति का महल भी एक और मेहमान आए तो छोटा लगता है, लेकिन यह एक गरीब व्यक्ति की झोपड़ी है। उसकी पत्नी ने पूछा, इसमें गरीब और धनी का सवाल कैसे आया? सामान्य तथ्य यह है कि यह बहुत छोटी झोपड़ी है। फकीर ने उत्तर दिया, अगर तुम्हारे दिल में पर्याप्त जगह है तो तुम्हें लगेगा कि यह झोपड़ी एक महल है, लेकिन अगर तुम्हारा दिल संकुचित है तो एक महल भी छोटा लगेगा। कृपया दरवाजा खोलो। हम कैसे किसी को इनके दरवाजे पर आने से मना कर सकते हैं? अब तक हम सोते रहे हैं। शायद तीन लोग लेट ना सकें, लेकिन कम से कम तीन बैठ सकते हैं। हम सभी बैठेंगे तो एक और आ सकता है। पत्नी को दरवाजा खोलना पड़ा। व्यक्ति भीगा हुआ था। वे साथ में बैठे और बातचीत करने लगे। कुछ ही समय बाद और दो लोग आए और दरवाजे पर खट लगता है कोई और आया है, और उसने उस मेजबान से कहा जो दरवाजे के सबसे करीब बैठा था कि वह दरवाजा खोले।
फकीर ने कहा, खटाहट की।
उस आदमी ने कहा, दरवाजा खोलूं? यहाँ जगह ही नहीं है। उस आदमी ने जो कुछ ही पल पहले ही इस कुटिया में शरण ली थी, उसने भूल गया था कि उसको जगह मिली थी क्योंकि उसके पास फकीर के प्रति प्रेम था, बल्कि उसने इसलिए शरण ली थी क्योंकि कुटिया में प्रेम था। और अब कुछ नए लोग आ गए थे और प्रेम को नए आगंतुकों को अनुकूलित करना चाहिए था। लेकिन उस आदमी ने कहा, नहीं, दरवाजा खोलना आवश्यक नहीं है। क्या तुम नहीं देख रहे हो कि हम यहाँ बैठकर कितनी मुश्किल में हैं? फकीर ने कहा, मेरे प्यारे आदम, क्या मैंने तुम्हारे लिए जगह नहीं बनाई थी? तुम्हें अनुमति दी गई क्योंकि यहाँ प्रेम है। यह अब भी यहाँ है, यह तुमके साथ समाप्त नहीं हुआ है। कृपया दरवाजा खोलो। अब हम एक दूसरे से दूर बैठे हैं, इसलिए हम बस एक साथ घेर लेंगे। इसके अलावा रात ठंडी है और हमें एक दूसरे के साथ इतना सुस्त बैठने का आनंद होगा। दरवाजा खोला गया और दो नए आगंतुक आए। वे सभी मिलकर बैठे और परिचित होने लगे। फिर एक गधा आया और अपने सिर से दरवाजे को धक्का मारा। गधा भीगा हुआ था, उसको रात के लिए शरण चाहिए थी।
फकीर ने उस व्यक्ति में से एक से कहा जो दरवाजे के ऊपर बैठा हुआ था कि उसने उसे खोलने के लिए कहे। कोई नया दोस्त आया है, फकीर ने कहा। दरवाजे की ओर झांकते हुए व्यक्ति ने कहा, यह कोई दोस्त या कुछ भी दोस्त जैसा नहीं है, बस एक गधा है। दरवाजा खोलने की आवश्यकता नहीं है। फकीर ने कहा, शायद तुम्हें यह नहीं पता कि धनवान के दरवाजे पर लोगों को पशु की तरह व्यवहार किया जाता है, लेकिन यह एक गरीब फकीर की कुटिया है और हमें सारे पशुओं को भी मानव बनाए रखने का आदान प्रदान है। कृपया दरवाजा खोलो। एक साथ लोगों ने कहा, लेकिन जगह? बहुत जगह है। बैठने के बजाय हम सभी खड़े हो सकते हैं। चिंता न करो, यदि जरूरत पड़ी तो मैं बाहर जाकर पर्याप्त जगह बना लूंगा। क्या प्रेम इतना नहीं कर सकता? एक पूरे प्रेम भरे हृदय की आवश्यकता है। हमें सभी को प्रेम भरे दृष्टिकोण की आवश्यकता है। मानवता का जन्म केवल उस आदमी में होता है जब उसके पास एक प्रेम भरा हृदय होता है, और एक प्रेम भरे हृदय के साथ एक गहरे संतोष का एहसास, एक गहरे और प्रिय संतोष का एहसास आता है। क्या आपने कभी ध्यान दिया है किसी को थोड़ा प्रेम दिखाने के बाद कि एक महान संतोष की लहर, एक बड़े हर्ष की भावना आपकी सारी अस्तित्व को घेर लेती है? क्या आपने कभी महसूस किया है कि सबसे शांतिपूर्ण संतोष के क्षण वे थे जो बिना किसी शर्त के प्रेम के क्षणों में आए थे? शुद्ध प्रेम केवल तब तक बरकरार रह सकता है जब यह शर्तों से मिलाजुला नहीं हो। एक शर्तमुक्त प्रेम प्रेम नहीं है। क्या आपने कभी अनजान से सड़क पर हंसी दिखाने के बाद किसी के प्रति संतोष की भावना महसूस की है? क्या उसके पीछे शांति की हवा नहीं आई? जब आप किसी गिरे हुए व्यक्ति को उठाते हैं, जब आप एक गिरे हुए व्यक्ति का समर्थन करते हैं, जब आप एक बीमार व्यक्ति को फूल देते हैं, तब आप में एक शांति भरी हर्ष की लहर की कोई सीमा नहीं है। लेकिन जब आप ऐसा करते हैं क्योंकि वह आपके पिताजी हैं या क्योंकि वह आपकी माँ है, तो नहीं। हाँ, व्यक्ति आपके लिए विशेष रूप से कुछ नहीं हो सकता है, लेकिन सिर्फ एक उपहार देना स्वयं में एक महान पुरस्कार, एक बड़ी खुशी है। प्रेम आपके अंदर बहना चाहिए। पौधों के लिए प्रेम, मानवों के लिए प्रेम, अज्ञातों के लिए प्रेम, विदेशियों के लिए प्रेम, चंद्रमा और तारों की ओर जाने वालों के लिए प्रेम। आपका प्रेम सदैव बढ़ता रहना चाहिए।
एक मनुष्य के जीवन में चाहिए।
यौन संभावना उसमें प्रेम की वृद्धि के साथ कम होती है। प्रेम और ध्यान उस दरवाजे को खोलेंगे जो भगवान का है।
मिलकर प्रेम और ध्यान भगवान को छूते हैं और फिर एक मनुष्य के जीवन में ब्रह्मचर्य फूल खिलता है। तब पूरी जीवशक्ति एक नए रास्ते से ऊपर चढ़ती है। तब यह सीधे से बाहर नहीं गिरती, तब यह कभी भी पीछे नहीं हटती। ऊर्जा अंदर से ऊपर बढ़ती है, यह स्वर्ग की ओर अपने यात्रा पर बढ़ रही है। हमारा सफर वर्तमान में नीचे के स्तरों की ओर है। प्राकृतिक रूप से ऊर्जा केवल नीचे की ओर बहती है, योनि में, लेकिन ब्रह्मचर्य ऊपर की ओर यात्रा है। और प्रेम और ध्यान ब्रह्मचर्य के मौलिक घटक हैं। कल हम ब्रह्मचर्य के माध्यम से हासिल क्या करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। हम क्या प्राप्त करते हैं, यह हमें किस स्तर तक ले जाता है। आज मैंने आपसे दो चीजों की बात की, प्रेम और ध्यान। मैंने आपको बताया कि प्रशिक्षण को शिशु चरण से ही शुरू होना चाहिए, लेकिन आपको इससे यह नहीं निकालना चाहिए कि क्योंकि आप अब बच्चे नहीं हैं तो आपके लिए कुछ बचा नहीं है। उसके बाद मेरी मेहनत बेकार जाती है। आपकी आयु जो भी हो, इस अच्छे कार्य को आप किसी भी दिन शुरू कर सकते हैं। हालांकि आयु के साथ साथ कड़ी हो जाती है, इस मार्ग पर यात्रा को किसी भी जीवन के चरण में प्रारंभ किया जा सकता है। बचपन में इस यात्रा की शुरुआत करना बेहतर है, लेकिन जीवन के किसी भी स्टेज पर इसे लेना अच्छा है। आप आज ही शुरू कर सकते हैं। जो बड़े हैं और सीखने के लिए इच्छुक हैं, वे वर्षों की आयु में भी बच्चे हैं। वे भी फिर से शुरुआत कर सकते हैं, वे भी सीख सकते हैं, अगर उन्होंने यह नहीं ग्रहण किया है कि उन्हें पहले ही सब कुछ पता है या कि उन्होंने पहले ही सभी इच्छनीय चीजें हासिल कर ली हैं। गौतम बुद्ध के एक शिष्य थे जिन्होंने बहुत सालों तक भक्ति की थी और एक दिन बुद्ध ने उससे पूछा, भिक्षु, तुम्हारी आयु क्या है? भिक्षु ने जवाब दिया, पाँच साल। बुद्ध हैरान हो गए। पाँच साल का? तुमसे कम से कम सत्तासी लगते हो। यह कैसा जवाब है? भिक्षु ने कहा, मैं इसलिए यह कहता हूँ क्योंकि ध्यान की किरण मेरे जीवन में पाँच साल पहले प्रवेश की और केवल पिछले पाँच सालों से ही प्रेम मेरे जीवन में बौछार करता है। उससे पहले मेरा जीवन सपने की तरह था, मैं सोता रहता था। जब मैं अपनी आयु गिनता हूँ तो मैं उन वर्षों को नहीं गिनता हूँ। मैं कैसे कर सकता हूँ? मेरा वास्तविक जीवन पाँच साल पहले ही शुरू हुआ था। मैं सिर्फ पाँच साल का हूँ। बुद्ध ने अपने सारे शिष्यों से कहा कि धिक्कार है कि भिक्षु का जवाब अच्छे से नोट करें। तुम्हें सभी इसी तरह से अपनी आयु गिननी चाहिए, यह आयु गिनने का मानक है।
अगर प्रेम और ध्यान अब तक तुम में उत्पन्न नहीं हुए हैं तो तुम्हारा जीवन अब तक अव्यर्थ है, तुम अब तक पैदा नहीं हुए हो। लेकिन यह कभी भी इतना देर नहीं होता कि तुम कोशिश करना नहीं शुरू कर सकते। हमें सभी एक उच्च जीवन के लिए प्रयास करना चाहिए और उसके लिए कभी भी बहुत देर नहीं होती है। तो मेरे शब्दों से यह निष्कर्ष ना निकालें, क्योंकि आप बचपन से हो गए हैं, कि यह चर्चा केवल भविष्य की पीढ़ियों के लिए है। कभी भी किसी भी आदमी ने इतनी दूर गलत रास्ते पर नहीं जाया है कि वह सही रास्ते पर लौट नहीं सकता। किसी ने ऐसा दुर्मार्गी हो गया है कि वह सच्चे प्रकाश से लाभ नहीं उठा सकता है। तुलनात्मक रूप से कहा जा सकता है कि इस यात्रा के लिए बहुत कुछ प्रयास की आवश्यकता नहीं है। उन उपलब्धियों में और संतुष्टि में, सकारात्मकता के स्वर्ग में, प्रबोध के पहले दिखने में जो प्रयास आपने किए हैं, उनसे बहुत बड़ा है। उस प्रकाश की एक झलक, उस आनंद, उस सत्य की झलक से ही हमें यह एहसास होता है कि हमने इतना कुछ इतने छोटे प्रयास के साथ प्राप्त किया है। यह हमें दिखाता है कि हमने बहुत ही तुच्छ प्रयासों के साथ अनमोल प्राप्त किया है। कृपया मेरे शब्दों को गलत दृष्टिकोण में ना देखें। यह मेरी विनम्र अनुरोध है आप सभी सेक्स सुपरेटम।
अध्याय चार। से।
यहाँ एक कहानी है। एक छोटे गांव के स्कूल में एक शिक्षक रामा की कहानी पढ़ा रहा था। लगभग सभी बच्चे सो रहे थे। इस प्रकार की घटना रामायण की पाठशाला में असामान्य नहीं थी। इस समय बड़े भी ऐसा ही करते हैं। कहानी को इतनी बार बताया गया है कि इसने अपनी महत्ता खो दी है, नवीनता चली गई है। शिक्षक मैकेनिकली पढ़ रहा था, अपने सामने खुली किताब की ओर देखते भी नहीं, और एक बाहरी व्यक्ति ने यह भी देख सकता था कि वह भी सो रहा था। उसने इसे दिल से याद किया था और एक तोते की तरह किसी कहानी की घटनाएं बयान कर रहा था। उसे यह पूरी तरह से एहसास नहीं था कि वह क्या कह रहा था। जो कुछ कुछ किसी ने मुहावरे में याद किया है, उसे कभी पता नहीं चलता कि वह क्या कह रहा है। अचानक कक्षा में एक सनसन हुआ, निरीक्षक आ गया था। छात्र ध्यानवत्ता में आ गए और शिक्षक भी होशियार हो गए। शिक्षक पाठ जारी रखते हैं। निरीक्षक ने कहा, मैं खुश हूँ कि देख रहा हूँ कि तुम रामायण सिखा रहे हो। मैं बच्चों से रामा के बारे में कुछ पूछूंगा, यह मानते हुए कि बच्चे ब्रेक हुए वस्तुओं या युद्धों की कहानियों को आसानी से याद रखते हैं। उन्होंने एक साधारण प्रश्न पूछा, बच्चों, मुझसे बताओ, कौन ने शंकर के धनुष को तोड़ा?
एक लड़का ने हाथ उठाया, खड़ा होकर कहा, क्षमा करें सर, मैंने नहीं तोड़ा। मैं पंद्रह दिन के लिए बाहर गया था और मुझे नहीं पता कि कौन ने तोड़ा। मैं यह अब तक स्पष्ट करना चाहता हूँ क्योंकि जब भी इस स्कूल में कुछ होता है तो मुझे इसके लिए पहला इल्जाम किया जाता है। यह निरीक्षक को एक अचानक झटका मारा। उसने शिक्षक की ओर मुड़ा जो अपना छड़ी उठाने के लिए था और शिक्षक से सुना, यह रास्कल निश्चित रूप से अपराधी है। यह सभी में सबसे बुरा है। उसने लड़के को डांट दिया, अगर तुमने यह नहीं किया तो तुमने फिर क्यों खड़ा होकर कहा कि तुमने नहीं किया? उसने निरीक्षक से कहा, इस लड़के की मीठी बातों से बहक नहीं जाना चाहिए। निरीक्षक ने सोचा कि बेहतर होगा कि उसने कुछ नहीं कहा, इसलिए उसने बस मुड़कर कक्षा छोड़ दी। लेकिन उसका क्रोध था और उसने सीधे हेडमास्टर के कार्यालय गया और घटना को पूरी तरह से संविवेचना की। उसने पूछा कि हेडमास्टर इसके बारे में क्या कदम उठाने का इरादा कर रहे हैं। हेडमास्टर ने निरीक्षक से कहा कि इस मुद्दे को और भी आगे बढ़ाने का कोई फायदा नहीं है। उसने व्याख्या की कि आजकल छात्रों के साथ कुछ कहना खतरनाक हो गया है, चाहे वह कोई भी हो, जिसने भी धनुष तोड़ा हो। उसने कहा, मुद्दा छोड़ दो। स्कूल में पिछले दो महीनों से शांति रही है। उससे पहले छात्रों ने बहुत सारा फर्नीचर तोड़ा और जलाया। चुप रहना बेहतर है। इन दिनों उनसे कुछ कहना केवल गंभीर समस्या को आमंत्रित करेगा। कभी भी हड़ताल, धरना, मौन उपवास हो सकता है। निरीक्षक चौंक गए, उन्होंने पूरी तरह से हैरान हो गए। उन्होंने स्कूल समिति के अध्यक्ष के पास जाकर उसे बताया कि क्या हुआ था कि एक कक्षा में रामायण सिखाया जा रहा था कि एक लड़का ने कहा कि उसने शंकर के धनुष को नहीं तोड़ा है, कि शिक्षक ने कहा कि लड़का अपराधी होना चाहिए, कि हेडमास्टर ने याचिका की कि यह मामला छोड़ दिया जाए चाहे जिम्मेदार कौन भी हो। कहते हैं कि इसे अनुसंधान करना अच्छा नहीं है, कि इसकी निरंतर हड़ताल आदि की भयंकर आशंका है, इत्यादि इत्यादि। निरीक्षक ने चेयरमैन से अपने दृष्टिकोण के बारे में पूछा। चेयरमैन ने कहा कि उन्हें लगता है कि हेडमास्टर ने अपनी नीति में बुद्धिमानी दिखाई है और इसके अलावा उन्होंने जोड़ा, अपराधी के बारे में परेशान मत हो जाओ, चाहे जो धनुष तोड़ा हो समिति उसे मरम्मत करवा लेगी। कारण की खोज करने की बजाय उसे मरम्मत करवाना से पूरी तरह से डिस्गस्ट हो गए थे, ने अपने अनुभव को मुझसे साझा किया।
निरीक्षक जो स्थिति बेहतर है।
मैंने उससे कहा कि उसकी कहानी में मौलिक रूप से कुछ नया नहीं है।
इसमें कुछ नहीं है जिसके बारे में हम बिल्कुल नहीं जानते हुए गर्वित होना एक सामान्य मानव कमजोरी है। किसी को भी शंकर के धनुष तोड़ने के बारे में कुछ याद नहीं रहा। क्या यह उन्हें पूछना बेहतर नहीं था कौन सा शंकर, लेकिन कोई भी अपनी अज्ञानता को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं था। कोई आदमी इतना साहसी नहीं है। यह मानव इतिहास की सबसे बड़ी खाई रही है। यह कमजोरी ने आत्महत्या कर ली है। हम ऐसा कारण बनते हैं कि हम सब कुछ जानते हैं और इसके परिणामस्वरूप हम अपने जीवन को गड़बड़ करते हैं। हमारे सभी समस्याओं के सभी उत्तर उस लड़के, उस शिक्षक, हेडमास्टर और चेयरमैन के जैसे हैं। सवाल को समझे बिना जवाब देने का प्रयास एक व्यक्ति को मूर्ख बना देता है। यह पूरी तरह से आत्मविशिष्टता है। इसके अलावा इसमें उदासीनता की दृष्टिकोण भी है। उदासीन आदमी पूछेगा, सच में क्या हमें यह नहीं पता होने पर हमें यह स्वीकार करना चाहिए कि किसने शंकर का धनुष तोड़ा? इस मूर्ख कहानी के समस्याओं के बिना जीवन में और भी गहरी रहस्यमय समस्याएं हैं और उनके उचित समाधान पर निर्भर करता है कि जीवन श्रेष्ठ हो सकता है या नहीं, क्या जीवन सामंजस्यपूर्ण हो सकता है या नहीं, क्या हमारी वर्तमान दिशा प्रगति के लिए सही है या नहीं, इत्यादि। हम सोचते हैं कि हम जवाब जानते हैं, लेकिन परिणाम दिखाते हैं कि हमारी जीवन रुचिकर दृष्टिकोण वास्तव में कितना अशुद्ध है। हमारा प्रत्येक व्यक्ति का जीवन यह दिखाता है कि हम जीवन के बारे में बिल्कुल भी कुछ नहीं जानते। अन्यथा इतनी निराशा, इतना कष्ट, इतनी चिंता कैसे हो सकती है? मैं यही बात सेक्स के बारे में हमारे ज्ञान के संदर्भ में कहता हूँ। हम इसके बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं। शायद आप सहमत न हो। आप तर्क करेंगे, शायद हम सोल या भगवान के बारे में कुछ नहीं जानते हों, लेकिन आप कैसे कह सकते हैं कि हम सेक्स के बारे में कुछ नहीं जानते? आप संभावित है कि आप उत्तर देंगे कि आपकी पत्नी है और आपके बच्चे हैं। और फिर मैं आपको कहने का साहस करता हूँ कि आप सेक्स के बारे में कुछ नहीं जानते, हालांकि यह आपको मेरे बोलने से सहमत होना बहुत कठिन हो सकता है। आपने सेक्सुअल अनुभव किए हो सकते हैं, लेकिन आप जानते हैं कि एक जानवर की तरह सेक्स के बारे में कुछ नहीं है। एक प्रक्रिया को मैकेनिकली अनुभव करना उसे जानने के लिए केवल काफी नहीं है। एक आदमी ने एक हजार मील की यात्रा की हो सकती है, लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि उसे इंजन के बारे में कुछ भी पता हो। वह मेरे कथन का मजाक कर सकता है, कहते हुए कि उसने बस एक हजार मील चलाई है, लेकिन मैं अभी भी आरोप लगाने का साहस करता हूँ कि उसे गाड़ी के बारे में कुछ नहीं पता है।
मैं दोहराता हूँ, गाड़ी चलाना इंटरनल मैकेनिज्म को जानने से अलग है। एक आदमी एक स्विच दबाता है और प्रकाश हो जाता है। उसने इसे अनगिनत बार किया है। वह कह सकता है कि वह बिजली के बारे में सब कुछ जानता है क्योंकि वह इसे इच्छानुसार चालू या बंद कर सकता है, और हम कहेंगे कि वह एक मूर्ख है कि एक बच्चा भी एक स्विच को चालू और बंद कर सकता है, कि इसमें बिजली के ज्ञान की कोई आवश्यकता नहीं है। किसी को भी विवाह करने की योग्यता है। किसी को भी संतानें पैदा करने की क्षमता है। इसका सेक्स के ज्ञान से कुछ संबंध नहीं है। जानवर संतान उत्पन्न करते हैं, लेकिन इसका यह अर्थ नहीं है कि उन्हें सेक्स के बारे में कुछ पता है।
वास्तविकता यह है कि।
यौन वैज्ञानिकता की पूरी तरह से अध्ययन नहीं हुआ है। यौन के विषय पर कोई दार्शनिक या विज्ञान की विकसिति नहीं हुई है, क्योंकि सभी लोग मानते थे कि उन्हें यौन के बारे में सब कुछ पता है। किसी ने यौन के लिए एक शास्त्र, एक विज्ञान या पूरी तरह का यौन विचार को आवश्यकता नहीं महसूस की। यह मानवता का एक बहुत गंभीर भूल है। जिस दिन हम पूरी तरह से एक यौन शास्त्र, एक विज्ञान या यौन पर पूर्ण विचार तंत्र विकसित करेंगे, हम एक नए प्रकार के मानव जन्म को उत्पन्न करेंगे। फिर इस पृथ्वी पर ऐसे कोई भी दुखद, बेस्वाद, लंगड़े और कमजोर मानव नहीं होंगे। बीमार, कमजोर, कुआरे आदमी इस पृथ्वी पर और नहीं दिखाई देंगे। वर्तमान पीढ़ी का निर्माण जारी रखना बिल्कुल आवश्यक नहीं है, जो पाप और अपराध से उत्पन्न हुई है। लेकिन हम इसकी जानकारी में नहीं हैं। हम बिजली के बारे में सब कुछ जानते हैं और सोच लिया है कि हम बिजली के बारे में सब कुछ जानते हैं। एक आदमी अपने जीवन के अंत तक यह नहीं समझ पाता कि यौन क्या है। उसे केवल चालू और बंद का पता होता है और कुछ नहीं। हम कभी भी यौन विषय पर गहराई से नहीं जाते, कभी भी यौन के अभ्यास पर विचार नहीं करते, कभी भी इसके की गहराइयों तक पहुंचने की कोशिश नहीं करते, कभी भी इस पर ध्यान नहीं देते क्योंकि हम मानते हैं कि हमें इसके बारे में सब कुछ पता है। जब पहले से ही सभी कुछ जानते हैं तो इस विषय पर विचार करने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। और उसी सांस में मैं आपको यह कहना चाहता हूँ कि इस दुनिया और जीवन में यौन से अधिक गहरा रहस्य, कोई और गहरा रहस्य, कोई और विषय नहीं है, और हम इसके बारे में पूरी तरह से अंधकार में हैं।
हम कभी इस महत्वपूर्ण प्रक्रिया पर ध्यान नहीं देते। एक आदमी अपने जीवन में संबंध बनाए रखता है, लेकिन उसे यह नहीं पता होता कि यह क्या है। पहले दिन जब मैं शून्य, अहंकारहीनता और नोमाइंड के बारे में बात कर रहा था, बहुत से दोस्त नहीं माने। बाद में एक दोस्त ने मुझसे कहा, मैंने पहले कभी इस पर विचार नहीं किया, लेकिन जो तुम कह रहे हो वह हो गया है। एक किसी महिला ने मुझसे कहा, मेरे साथ तो यह कभी नहीं हुआ है। जब तुमने इसके बारे में बात की तो मुझे याद आया कि मेरा मन शांत और संतुष्ट हो जाता है, लेकिन मैंने कभी भी अहंकारहीनता या किसी और गहरे अनुभव को महसूस नहीं किया है। शायद बहुत से लोगों ने पहले इस पर विचार नहीं किया हो, इसलिए हम कुछ बिंदुओं पर विस्तार से चर्चा करें। पहली बात तो यह है कि मनुष्य यौन विज्ञान के पूर्व ज्ञान के साथ जन्म नहीं लेता है। वे व्यक्तियां ही दुर्लभ हैं जो अपने कई पूर्व जन्मों के अनुभवों की छाया रखकर यौन कला, यौन युद्ध की रणनीति या यौन की जटिलताओं को पूरी तरह समझ सकते हैं। ये आत्माएं ही वे हैं जो वास्तविक ब्रह्मचर्य के स्थान तक पहुंच सकती हैं। एक व्यक्ति के लिए जो यौन की पूर्ण वास्तविकता, पूर्ण प्रभाव से परिचित है, वहाँ यौन अर्थहीन हो जाता है। उस व्यक्ति को यह बस तभी अनुकरण करता है, वह उससे पार कर जाता है। लेकिन हमारे परंपरा में है कि हम उन लोगों के साथ यौन की चर्चा नहीं करते जिन्होंने पहले ही पारमार्थिकता को प्राप्त कर लिया है। साथ ही जिन्होंने ब्रह्मचर्य की शुद्धता तक पहुंच गए हैं, वे अगर्महन प्रयास के बाद ही अपने पूर्व जन्मों और जीवनों के बारे में कह सकते हैं। केवल एक पूर्ण ब्रह्मचारी ही यौन और दिव्यता के बारे में पूर्ण सत्य को प्रकट कर सकता है। इंद्रियवादी को सूक्ष्मताओं में से कुछ भी समझ में नहीं आता है और उनकी अज्ञानता के कारण उनका जीवन अंत तक यौनता में डूबा रहता है। पहले ही मैंने बताया है कि पशुओं के लिए यौन संबंध का एक कार्यक्रम होता है, उनका एक सीजन होता है। पशु मूड का, भावना का इंतजार करते हैं, लेकिन मनुष्य के लिए इसका कोई निश्चित समय नहीं होता। इसका कारण क्या है? यह इसलिए है क्योंकि पशु मनुष्य से गहरे स्तर पर यौन में बना का अध्ययन किया है, जिन्होंने इस पर गहराई से जानकारी प्राप्त की है, जिन्होंने जीवन के विभिन्न अनुभवों पर ध्यान दिया है, उन्होंने यह निर्धारित किया है कि यदि संबंध केवल एक मिनट तक ही बने रहते हैं तो एक आदमी को अगले दिन फिर से इच्छा होगी, लेकिन यदि इसे तीन मिनटों तक बढ़ाया जा सकता है तो वह एक हफ्ते तक यौन की चिंता नहीं करेगा।
वे लोग जिन्होंने यौन हुआ है।
इसके अलावा उन्होंने देखा है कि यदि संबंध सात मिनटों तक बढ़ाया जा सकता है तो एक आदमी यौन से इतना मुक्त हो जाएगा कि उसमें आंख की कोई भावना नहीं उत्पन्न होगी तीन महीने तक। और यदि संबंध का समय तीन घंटे तक बढ़ाया जा सकता है तो एक आदमी यौन से हमेशा के लिए मुक्त हो जाएगा, उसमें कभी भी इच्छा नहीं आएगी। लेकिन मनुष्य का अनुभव सामान्यतः एक पल के लिए होता है। तीन घंटे की अवधि की तकनीक को यहाँ तक कि विचार करना कठिन है। हालांकि मैं पुनः उत्कृष्ट यौन समर्पण की ओर जाने के लिए तीन घंटे तक संबंध में रह सकता हूँ, तो एक ही यौन संबंध उसे बाकी जीवन के लिए मुक्त करने के लिए पर्याप्त है। यह एक ऐसा संबंध है जो संतोष की अनुभूति, आनंद की अनुभूति छोड़ता है, जो जीवन भर तक रहता है। पूर्ण संबंध के बाद वास्तविक ब्रह्मचर्य की प्राप्ति के लिए कोई बाधा नहीं बचती है। यहाँ तक कि एक पूरे जीवन के यौन अनुभव के बावजूद हम कभी भी उस उच्च स्तर के पास नहीं पहुँचते, उस दिव्यता के पास नहीं पहुँचते। क्यों? एक आदमी एक पूरे बूढ़े आयु तक पहुँचता है, अपने जीवन के अंत तक आता है, लेकिन उसका यौन इच्छा, उसका संबंध के प्रति उत्कृष्टता के बारे में कभी भी मुक्त नहीं होता है। क्यों? इसलिए कि उसने कभी यौन कला, यौन विज्ञान के बारे में नहीं समझा है और उसे इसके बारे में कभी बताया नहीं गया है। उसने इस पर विचार नहीं किया है, उसने उसे उज्ज्वल चेता वालों के साथ कभी चर्चा नहीं की है। आप यह सक्षम हो सकते हैं कि एक ऐसे अनुभव को जो सामान्यतः एक पल के लिए होता है, उसे तीन घंटे तक बढ़ाया जा सकता है, इस पर आप संदेह व्यक्त कर सकते हैं। इसलिए मैं आपको कुछ संकेत दूंगा। यदि आप इन पर ध्यान देते हैं तो ब्रह्मचर्य का सफर सरल हो जाएगा। जितनी तेज श्वास होगी, उतनी ही संबंध की अवधि कम होगी। जितनी शांत और धीरे श्वास होगी, उतनी ही यह बढ़ाया जा सकता है। और जो अधिक समय तक संबंध बना रहता है, उसमें यौन को समाधि का द्वार, अतीन्द्रियता का संवाहक बनाने की अधिक संभावना है। जैसा कि मैंने पहले कहा, अहंकारहीनता, अकालीनता की अनुभूति वह सभी मनुष्य को यौन समाधि में प्राप्त होती है। श्वास बहुत धीरे होना चाहिए। श्वास की मंदता अनुभूति की और भी गहरी और गहरी दृष्टि खोलेगी। संबंध के क्रियान्वयन में एक और बात यह है कि आपका ध्यान आपकी आज्ञाचक्र में आंखों के बीच केंद्रित होना चाहिए। यदि ध्यान वहां केंद्रित है तो सीमांत की अवधि को बढ़ाया जा सकता है, यहाँ तक कि तीन घंटों तक।
और ऐसा संबंध का क्रियान्वय एक व्यक्ति को ब्रह्मचर्य की मिट्टी में मजबूती से पूर्णता प्राप्त कर सकता है, न केवल इस जीवन के लिए बल्कि आगामी जीवन के लिए भी। एक महिला लिखती है कि विनोबा ब्रह्मचारी है और पूछती है कि क्या मैं इसलिए सहमत नहीं हूँ कि उसके पास संबंध में कभी समाधि का अनुभव नहीं हुआ होगा। उसने जारी रखा कि क्योंकि मैं भी एक ब्रह्मचारी और अविवाहित हूँ, इसलिए मेरे पास भी समाधि का अनुभव नहीं हो सकता। यदि वह यहाँ मौजूद है तो मैं उसे यह कहना चाहता हूँ कि न तो विनोबा, न मैं और न ही कोई भी अन्य व्यक्ति यौन के अद्वितीय अनुभव के बिना ब्रह्मचर्य के स्तर और महत्व को नहीं समझ सकता है। मैं उसे यह भी बताना चाहता हूँ कि अनुभव इस जीवन का हो सकता है या यह पिछले जन्म का हो सकता है। जो इस जीवन में ब्रह्मचर्य प्राप्त करता है, उसका कारण पिछले जीवन में एक गहरे संबंधी संबंध में होता है और किसी और चीज में नहीं। यही केवल विवरण है। यदि किसी व्यक्ति ने पिछले जीवन में यौन के गहरे अनुभव की है तो उसे इस जीवन में यौन से मुक्त होकर जन्म होगा। यौन उसे परेशान नहीं करेगा, उसकी कल्पना में भी नहीं, बल्कि वह आश्चर्यचकित होगा कि लोग यौन के बारे में ऐसा कैसे व्यवहार करते हैं। उसे यह आश्चर्य होगा कि लोग यौन के लिए इतने पागल क्यों हैं। ऐसे व्यक्ति को यह भी कठिनाई होगी कि एक मर्द और एक महिला में भेद करने के लिए उसे प्रयास करना पड़ेगा। यदि कोई व्यक्ति यह कल्पना करता है कि वह बचपन से ही एक ब्रह्मचारी बन सकता है, कि वह बिना किसी यौन अनुभव के एक ब्रह्मचारी बन सकता है, तो वह एक तंत्रिका बन जाएगा। जो हमेशा ब्रह्मचर्य पर हंस रहे हैं, जो ब्रह्मचर्य का पालन करने की चीख रहे हैं, वे मानव की विघटन का कारण हो रहे हैं। इससे इससे अधिक कुछ नहीं आ सकता है। ब्रह्मचर्य थोपा नहीं जा सकता। ब्रह्मचर्य केवल आंतरिक अनुभव के मलाई के रूप में होता है। ब्रह्मचर्य शांत और गहरे अनुभव का परिणाम है और वह अनुभव यौन का है। यदि संबंध के दौरान किसी ने एक अभ्यंतर दर्शन हदबदाहट किया है, भले ही एक बार ही क्यों न हो, तो उसे यौन से मुक्त किया जाता है।
अब तक मैंने उस सफ़र के लिए।
जीवनों के अनंत पूर्ण अनुभव को प्राप्त करने के लिए दो कारकों पर चर्चा की है। व्यक्ति की श्वास छोटा होना चाहिए, इतना छोटा कि वह लगभग बिल्कुल न हो, और व्यक्ति का ध्यान आग्नेयचक्र, आंखों के बीच के केंद्र पर होना चाहिए।
जितना अधिक व्यक्ति का ध्यान इस केंद्र पर केंद्रित होगा, उतना ही संबंध स्वतः ही गहरा होगा। और संबंध की अवधि श्वास की मंदता के सीधे प्रतिशत के हिसाब से होगी। और तब पहली बार आप यहाँ तक पहुँचेंगे कि आकर्षण वास्तव में संबंध के लिए नहीं है, यह समाधि का है। यदि आप उन ऊंचाइयों को पार कर सकते हैं, यदि आप उस प्रकाश को झलक सकते हैं, तो यह आपके भविष्य का मार्ग प्रकाशित करेगा। बहुत समय से एक आदमी एक गंदे, मलिन कमरे में पड़ा हुआ है। दीवारें टूटी हुई और दागदार है। फिर वह उठता है और एक खिड़की खोलता है। अब वह आसमान में चमकते हुए रौंगत देख सकता है। अब वह पंख फैलाकर आसमान में मुक्तिपूर्ण उड़ान भरते हुए पक्षियों को देख सकता है। अब एक आदमी जोने में अचानक से गहरे आसमान, सूर्य और चंद्रमा, उड़ने वाले पक्षियों, हिलते हुए पेड़ों और सुगंधित फूलों के बारे में जान जाता है। वह एक गंदे, मलिन, अंधेरे कमरे में एक मिनट भी और नहीं रुकेगा। वह खुद को खुले आसमान के नीचे दौड़ाएगा। जिन्होंने संबंध में समाधि की झलक पाई है, हो सके बहुत अल्पकालिक हो, वह तुरंत अंदर और बाहर, आज़ादी और कैद में अंतर को जानेंगे। लेकिन किसी तरह हम सभी टाइट सेलों में जन्मे हैं, दीवारों से घेरे गए हैं और वे अंधेरे और गंदे हैं। बाह्यिक जगह का अनुभव करना आवश्यक है। यह ज्ञान आखिरकार हमें उड़ान भरने के लिए प्रेरित करता है। लेकिन एक व्यक्ति जो खिड़की नहीं खोलता है और कोने में बैठकर कहता है कि उसे गंदे घर के बारे में पता नहीं करना है, वह अपनी स्थिति को एक भी बिट बदल नहीं सकता है। वह सदैव गंदे घर में ही रहेगा। एक स्वयं घोषित ब्रह्मचारी भी सेक्स के कक्ष में उतनी ही बंदी है जितना कोई और। उस और आपके बीच एकमात्र अंतर यह है कि उसका बंद हो गया है, जबकि आपकी आंखें खुली है। जो आप शारीरिक रूप से करते हैं, वह मानसिक रूप से करता है। और इसके अलावा शारीरिक क्रिया प्राकृतिक है, लेकिन इसकी परायण अवस्था में इसका विकृतिकरण है। इसलिए मैं आपसे सेक्स के खिलाफ नहीं, बल्कि इसे सहानुभूतिपूर्वक समझने का प्रयास करने की प्रेरित करता हूँ। अपने जीवन में सेक्स को एक पवित्र स्थान दें। हमने पहले ही दो मार्गदर्शिका पर चर्चा की है।
तीसरी महत्वपूर्ण बात याद रखने के लिए यह है कि आपके दृष्टिकोण का दृष्टिकोण। समय के समय पर हम ईश्वर के करीब होते हैं। ईश्वर उस सृष्टि के क्रियावली में मौजूद है जो एक नए जीवन को जन्म देती है, और इसलिए व्यक्ति का दृष्टिकोण एक मंदिर या एक चर्च की तरह होना चाहिए। समय के समय पर आत्मा के सबसे करीब होते हैं हम। हम यंत्र बन जाते हैं। एक नया जीवन अस्तित्व में पहुंचा जा रहा है, हम एक बच्चा बना रहे हैं। कैसे? संबंध के समय हम सर्वोत्तम से सर्वोत्तम से सबसे करीब है, रचनाकार खुद, और उसकी छाया हमें भी रचनाकारों में बदल देती है। यदि हम पवित्र मन और श्रद्धा भाव से सेक्स के पास आते हैं तो हम उसे देखने में आसानी से उनके परिमाण को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन हैरानी है कि हम सेक्स के पास उदासी, असहमति, दोष भावना के भावना के साथ पहुंचते हैं और हम निर्माणकर्ता की अस्तित्व की अनुभूति करने में असमर्थ होते हैं। किसी भी समय यदि हम दुख, क्रोध या निराशा में हैं, तो हमें कभी भी सेक्स के पास नहीं जाना चाहिए। एक प्रसन्न आदमी सेक्स के पीछे नहीं दौड़ता है, लेकिन एक दुखी आदमी सेक्स में चला जाता है क्योंकि वह इसे अपनी दुख से पूर्ण भाग्य से देखता है। लेकिन ध्यान रखें, यदि आप दुख, आक्रोश, निंदा या उदासी के साथ सेक्स के पास जाते हैं, तो आप कभी भी उस संतोष, उस अनुभव को प्राप्त नहीं करेंगे जिसके लिए आपकी पूरी आत्मा प्यासी है। मैं आपसे यही कहता हूँ कि आपके चिरपित होने पर ही, केवल जब आप खुश हो, केवल जब आप प्रेम भरे हो, और आखिरकार केवल जब आप प्रार्थनापूर्वक हो, तभी आपको संबंध बनाने का विचार करना चाहिए। एक ऐसा आदमी जो इस प्रकार के तरीके से संबंध बनाता है, वह उच्चीकरण प्राप्त कर सकता है, और अंतिम अनुभव एक बार ही सही है, उसे संबंध से हमेशा के लिए मुक्ति मिल सकती है। एक ही अनुभव के साथ आप एक बार बारीकी तोड़ सकते हैं और समाधि के परिसर में प्रवेश कर सकते हैं।
जो एक माँ के गर्भ से निकलता।
निकलता है, वह बहुत असंतुलन में होता है। यह उसी प्रकार है जैसे कोई पेड़ मिट्टी से उखाड़ा जाता है। उसकी पूरी बड़ी चाह है कि वह पुनः पृथ्वी के साथ मिल जाए, उसका पृथ्वी से संबंध, उसका जीवन, उसकी ऊर्जा, उसका पोषण है। इसे उखाड़ दिया गया है और अब यह पुनः जाने के लिए क्रोध करता है क्योंकि अब इसने जीवन रेखा से छुटकारा पा लिया है। एक शिशु माता के गर्भ से बाहर आते ही अपनी दुनिया से काटा जाता है और अब इसकी आत्मा, इसका पूरा होना माता स्रोत के साथ पुनर्मिलन करना चाहती है। यह वाक्य से प्रेम की प्यास को ही हम क्या समझना चाहते हैं?
प्रत्येक व्यक्ति चाहता है कि वह प्रेम के देने और लेने में प्रवृत्त हो। प्रत्येक को जीवन की धारा के साथ पुनः संबंधित होना है और वह एक मर्जी, संबंध, एक पुरुष और एक स्त्री के संबंध में आता है। सेक्स मौलिक एकता की पुनः अनुभूति है। एक पुरुष और एक स्त्री का जोड़ा बहुत गहरा महत्व है। इस दो मानव के एकीकरण में ईगो, इस दो मानव के एकीकरण में ईगो भापता है। एक ऐसा व्यक्ति जो वास्तव में इस एकता, इस प्रेम और एकता की तलाश की सारी सारी कदर को समझता है, वह इस संबंध के और एक प्रकार की एकता का अर्थ भी समझ सकता है। एक योगी एकता करता है, एक तपस्वी एकता करता है, एक संत एकता करता है, एक ध्यानी एकता करता है। व्यक्ति संबंध में भी एक होता है, उसकी पहचान उसके दूसरे व्यक्ति की पहचान के साथ मिलती है और वे एक हो जाते हैं। समाधि में व्यक्ति ब्रह्मांड के साथ एक होता है और उसके साथ एक हो जाता है। सेक्स में दो व्यक्तियों का मिलन होता है, जबकि समाधि में व्यक्ति अपनी पहचान खो देता है और ब्रह्मांड के साथ एक हो जाता है। दो व्यक्तियों के बीच का मिलन अस्थायी है, लेकिन व्यक्ति का ब्रह्मांड के साथ एक होना शाश्वत है। कोई भी दो लोग सीमित व्यक्तियां हैं और इसलिए उनका संबंध अनंत नहीं हो सकता, सदैव स्थायी नहीं हो सकता है। और यहाँ बात यह है, विवाह और भौतिक प्रेम की सीमा की है, हम सदैव एक होने के लिए नहीं जुट सकते हैं। हम एक सुकून के पल के लिए मिलते हैं, लेकिन फिर हमें पुनः अलग होना होता है। इस विचार में दुखदता है और इसलिए प्रेमी हमेशा निराशा की स्थिति में रहते हैं। दूसरा व्यक्ति इस अवस्था के कारण, इस अवस्था के भावना, इस अकेलापन की भावना के कारण प्रतीत होता है और संबंध में क्रोध प्रकट होता है। ज्ञानी लोग कहेंगे कि दो व्यक्तियों के बीच दो बिल्कुल विभिन्न पहचाने हैं और कि वे अस्तित्व के रूप में स्थायी रूप से मिल सकते हैं, पर संजीवनी रूप से नहीं रह सकते, कि यह अदृढ़ प्रेम की वजह से प्रेमी के बीच एक संघर्ष उत्पन्न होता है और एक दूसरे की तिरस्कृति होती है, कि तनाव, कलह, परायापन की भावना और कभी-कभी नफरत की भावना आती है, और यह इसलिए है कि एक अन्य व्यक्ति अस्वीकारी हो सकता है और इसलिए सम्मिलन पूरा नहीं होता है। लेकिन इस अपूर्णता के लिए किसी व्यक्ति को दोषी ठहराया नहीं जा सकता।
मानव अस्तित्व सीमित होते हैं और उनका सम्मिलन भी केवल सीमित हो सकता है। उनका मिलन कभी भी स्थायी नहीं हो सकता है। शाश्वत मिलन केवल ईश्वर, ब्रह्मा, अस्तित्व के साथ ही हो सकता है। जिन्होंने संभोग की उक्ति की सूक्ष्मता को समझा है, वे कल्पना कर सकते हैं, यदि किसी व्यक्ति के साथ एक क्षण का संयोजन इतनी आनंद दे सकता है, तो शाश्वत से मिलने का परिणाम कैसा होगा। लेकिन सामान्य आदमी उस उच्चतम आनंद की सीमा तक तकनीक तक पहुंच ही नहीं सकता है। यह अत्यद्भुत आकाशीय शब्दों के परे है। यह शाश्वत आनंद है। मानो आप मोमबत्ती के सामने बैठे हैं, ज्यामिति की कोशिश कर रहे हैं कि मोमबत्ती के प्रकाश और सूरज के प्रकाश में अंतर को कैसे कल्पित करें। तुलना का प्रयास निराशाजनक है। एक मोमबत्ती इतनी छोटी चीज है और सूरज इतना बड़ा है, लगभग हमारी पृथ्वी से साठ हजार गुना बड़ा है। हालांकि यह तिरानवे मिलियन मील दूर है, यह हमें गर्म करता है, हमें जलाता है, इसलिए हम कैसे संज्ञान में अंतर की माप कर सकते हैं मोमबत्ती के प्रकाश और सूरज के प्रकाश के बीच? लेकिन आकाशीय संख्या चाहे जैसी हो, इस अंतर की माप करना गणितात्मक रूप से संभव है, क्योंकि दोनों मानव ज्ञान के दायरे के भीतर हैं, अंतर की जांच की जा सकती है। लेकिन यौन संबंध के उत्कृष्टता और समाधि की शाश्वत आनंद के बीच अंतर को मूल्यांकन करना असंभव है। दो कालिक अस्तित्वों का सैकड़ों संबंध आत्मभ्रंशी है। विश्वजड़ के साथ एक समय में मिलने से कोई भी अपने आप को एक समुद्र के एक बूंद की भांति खो देता है। इन्हें तुलना करने का कोई तरीका नहीं है। इस संबंध की मात्रा को मापन करने के लिए कोई एक छूने के बाद भी यौन आकुलता का इच्छुक होगा।
क्या कोई इस आनंद को नहीं है?
क्या कोई इस क्षणिक सुख के बारे में सोचेगा ही नहीं जब उसने शाश्वत सागर को प्राप्त कर लिया है? शाश्वत का एक झलक इंसान को यह सिखाती है कि इंद्रिय सुख बेहद अर्थहीन है, कि इसके बराबर में यह पागलपन है। तब व्यक्ति के वर्तमान के आकुलता शीघ्र ही अप्रिय हो जाती है। तब वे एक ड्रेन की तरह ऊर्जा का अपशिष्ट कष्ट का कारण होने लगते हैं। जब इस निश्चितता का संस्कार एक व्यक्ति पर होता है तो वह अपने लक्षित लक्ष्य ब्रह्मचर्य की ओर बढ़ता है। यौन संबंध से समाधि की ओर बहुत लंबा सफर है। समाधि ही अंतिम लक्ष्य है, यौन संबंध केवल पहला कदम है।
और मैं यह सुझाव देना चाहता हूँ कि जो लोग पहले कदम को पहचानने से इनकार करते हैं, जो पहले कदम की आलोचना करते हैं, वे दूसरे कदम तक पहुँचने में सक्षम नहीं हो सकते। उन्हें तो कभी भी प्रगति नहीं हो सकती है। पहले कदम को जागरूकता, समझ और जागरूकता के साथ लेना अत्यंत आवश्यक है। लेकिन सावधान रहें, यौन संबंध स्वयं में एक उद्देश्य नहीं है, यौन संबंध प्रारंभ है। प्रगति के लिए और भी और भी कदमों की आवश्यकता है। लेकिन मानवता की सबसे बड़ी कमजोरी रही है कि इसने पहले कदम को लेने की तत्परता ही नहीं की है। और फिर यह आशा करता है कि वह आखिरी तक पहुँचे। एक आदमी पहले पायदान की तिरस्कृति करता है और फिर भी वाणी के शोभा का दावा करना चाहता है। यह असंभव है। हमें एक मोमबत्ती के हल्के प्रकाश को समझना सीखना होगा, जो कुछ समय तक जीती है और एक सौम्य हवा द्वारा तुरंत बुझा दी जाती है, ताकि हम सूरज के अर्थ को समझ सकें। आखिरी कदम के लिए उत्कृष्टता की इच्छा, सूरज तक पहुँचने की उत्साहिता, पहला कदम सही तरीके से आरंभ किया जाना चाहिए। सही संगीत का उचित मूल्यांकन शाश्वत संगीत की ओर पथ प्रशस्त कर सकता है। एक हल्की सी मोमबत्ती का अनुभव हमें अनंत प्रकाश की ओर ले जा सकता है। एक बूंद को जानना समुद्र को जानने की पूर्वान है। परमाणु के ज्ञान से सभी सामग्री शक्तियों के रहस्य का पर्दाफाश हो सकता है, पर्यावरण की शक्तियों की, और फिर भी प्रकृति ने हमें यौन के एक छोटे से परमाणु से संपन्न किया है, लेकिन हम उसे बिल्कुल पहचानते नहीं हैं। हम इसे पूरी तरह से स्वीकृत नहीं करते हैं। इसलिए है कि हमारे पास न तो मानसिक स्पष्टता है और न रहस्य की भावना है उसे पहचानने, समझने या अनुभव करने की। और इसलिए हम सेक्स से समाधि तक पहुंचाने वाले उस प्रक्रिया को समझने से बहुत दूर हैं। मानव जब इस अत्यंतता की प्रक्रिया को समझता है और उसे श्रद्धांजलि अर्पित करता है, तो वह एक नए और उच्च समाज का आरंभ करेगा। आदमी और स्त्री दो विभिन्न ध्रुवाएं हैं, ऊर्जा की सकारात्मक और नकारात्मक ध्रुवाएं। इन दोनों ध्रुवाओं का सही मिलन एक सर्किट को पूरा करता है और किसी प्रकार की बिजली उत्पन्न करता है। और इस बिजली की सीधी जानकारी संभव है अगर संबंध का समय, जब आप एक दूसरे के प्रति गहरे और पूर्ण समर्पण में होते हैं, और अगर यह समय और बढ़ाया जा सकता है। यदि यह एक घंटे तक बढ़ा सकता है, तो इससे स्वयं ही एक उच्च आवेग उत्पन्न होगा, जिससे बिजली का एक हेलो उत्पन्न होगा। यदि शरीर की धाराएं पूरी और समूची आलिंगन में हैं, तो अंधकार में एक प्रकाश का क्षेत्र देखा जा सकता है।
इस ऊर्जा की बिजली का अनुभव करने वाले एक जोड़ी जीवन की सबसे अधिक पूरा कटारा पी रही है। लेकिन हम इस प्रक्रिया के इस पुनर्वेगना के बारे में अनजान हैं। हमें ऐसी चर्चा बहुत अजीब लगती है, क्योंकि हमें विश्वास नहीं है कि हमने जो कुछ नहीं अनुभव किया है, क्योंकि यह सामान्य अनुभव के क्षेत्र के बाहर है। लेकिन मैं कहता हूँ, यदि आपने इस अनुभव का सामना नहीं किया है तो आपको इस पर विचार करना चाहिए और पुनः प्रयास करना चाहिए। आपको अपने जीवन की समीक्षा करनी चाहिए, विशेषकर यौन के अध्याय की। यौन को सिर्फ आनंद का यंत्र नहीं होना चाहिए, बल्कि यह आध्यात्मिक उन्नति का साधन भी होना चाहिए। यौन एक तात्कालिक प्रक्रिया है। मेरा ख्याल है कि ईसा की जन्म या महावीर या बुद्ध का जन्म यादृच्छिक नहीं था। प्रत्येक जन्म दो लोगों के पूर्ण संबंध का फल था। जितना गहरा मिलन, उतना ही बेहतर अवस्था होता। जो अधिक आदमी संबंध करता है, वह उत्तम अवस्था होता है। जो कम अवस्था में होता है, वह खराब अवस्था होता है। लेकिन आजकल मानवता का कैलिबर नीचे जा रहा है। कुछ लोग इसे नैतिक मानकों की क्षीणता का दोष मानते हैं, जबकि दूसरे कलयुग के पूर्वनिर्धारित अवस्था के प्रभावों को मानते हैं। लेकिन इन सभी कल्पनाओं गलत और निरर्थक की केवल एक कारण है, हमारे यौन के प्रति हमारे दृष्टिकोण की सतीता, सिद्धांत और अमल में।
मानव में कमजोरी है।
यौन ने अपनी मूल पवित्रता खो दी है। जो पूर्व में मानव ने यौन के लिए जो श्रद्धाभाव रखा था, वह कलंकित हो गया है। यौन को एक यांत्रिक बुराई की दी गई है और यह यौन के प्रति यह दृष्टिकोण एक सूक्ष्म हिंसा का प्रमाण करता है, शब्द के सख्त संदर्भ में। यौन अब प्यार का एक अनुभव नहीं है। यौन अब पवित्रता का एक यांत्रिक नहीं है। यौन अब एक ध्यानीय क्रिया नहीं है और इसके कारण मानवता धीरे धीरे एक अधस्थान में गिर रही है। हमारे किसी भी कार्य के परिणाम पर विचार का निर्भर करता है जिस भावना के साथ हम उसे करते हैं। यदि एक नशेबाज स्कल्प्टर मूर्ति बना रहा है, तो क्या आप उससे सुंदर कला का काम करने की उम्मीद करेंगे? यदि एक बैलेरीना नृत्य कर रही है, तो क्या आप उससे उत्कृष्ट प्रदर्शन की उम्मीद करेंगे यदि वह उबाली हुई, गुस्सा या दुखित है? उसी तरह हमारा यौन के प्रति दृष्टिकोण गलत रहा है। यौन हमारे जीवन में सबसे अनदेखा विषय है। क्या यह एक विशाल भूल नहीं है कि जिस प्रक्रिया पर जीवन का नवनिर्माण निर्भर है, जिस पर नए बच्चे निर्भर हैं, जिस पर इस दुनिया में प्रवेश करने वाले नए आत्माएं निर्भर हैं, वह सबसे अनदेखा विषय है?
आप शायद नहीं जानते कि संबंध के शिखर में एक आत्मा को अवतरित होने के लिए स्थिति बनाती है और इस प्रकार एक नई जीवन संज्ञान हो जाता है। आप केवल परिस्थिति बनाते हैं। जब एक विशेष आत्मा के लिए आवश्यक और उपयुक्त स्थिति पूर्ण होती है, तब वह आत्मा जन्म लेती है। आत्मा की गुणवत्ता का सीधा संबंध परिस्थितियों से है। क्रोध, अपराध या चिंता में धर्मित एक शिशु जन्म से प्रभावित होता है। हमारी प्रजनन की मानक को सुधारा जा सकता है, लेकिन एक उच्च आत्मा को धारण करने के लिए परिस्थितियों को भी एक उच्च गुणवत्ता का होना चाहिए। तभी उत्कृष्ट आत्माएं पैदा हो सकती हैं, तभी मानवता का मानक आखिरकार ऊंचा किया जा सकता है। इसलिए मैं कहता हूं कि जब आदमी यौन विज्ञान, यौन कला के साथ मिलता है, जब वह इस ज्ञान को युवा और बूढ़ों को सिखा सकता है, तो हम उन परिस्थितियों को प्रदान कर सकेंगे जो जो औरोबिंदो और नीचे ने उच्चतम प्रशंसा दी है। इस प्रकार की पीढ़ी पैदा की जा सकती है, ऐसी दुनिया बना ली जा सकती है। लेकिन इससे पहले कोई प्रगति नहीं हो सकती, इससे पहले दुनिया में शांति नहीं हो सकती, इससे पहले युद्ध नहीं रोक सकते, नफरत नहीं मिटा सकती, अनैतिकता नहीं ठीक की जा सकती, बुराई नहीं समाप्त हो सकती, विशेषज्ञता नहीं नष्ट की जा सकती और वर्तमान अंधकार नहीं मिटा सकता है। यहाँ तक कि हम सभी आधुनिक सुविधाओं और नवाचारों का इस्तेमाल करें, यहाँ तक कि राजनेता, समाजशास्त्री और धार्मिक नेता अपनी सबसे अच्छा प्रयास करें, युद्ध नहीं रुकेंगे, तनाव नहीं होगा और हिंसा और ईर्ष्या नहीं गायब होंगी। पिछले दस हजार वर्षों से प्रवादिक, मसीहा और नेताओं ने युद्ध, हिंसा, क्रोध आदि के खिलाफ प्रवचन दिए हैं, लेकिन कोई नहीं सुना। उपरांत हमने उस व्यक्ति को मार दिया जिन्होंने प्रेम की सूचना की थी, जिन्होंने हमें हिंसा करने के बारे में सिखाने की कोशिश की थी, जिन्होंने हमें एक आध्यात्मिक मार्ग दिखाया था। गांधी ने हमें अहिंसा का अभ्यास करने, अपनी आत्माओं को शुद्ध करने, साथी सहित सामंजस्य में रहने की सीख दी और हमने उसे गोलियों से सम्मानित किया। यह है कैसे हमने उनकी उदार सेवाओं के लिए अपनी कृतज्ञता व्यक्त की। मानवता के सभी प्रवादक इतिहास में और वर्तमान में असफल रहे हैं। उनका सिद्धांतों और मूल्यों का कोई भी फल उत्पन्न नहीं हुआ है। उनमें से कोई भी उच्चतमतर, सोने से भी सोना सभी असफल रहे हैं। वे आए हैं, प्रवचन दिए हैं और वे चले गए हैं।
और मानव अब भी अंधेरे में ढूंढ रहा है, धरती पर एक प्रकार की नरक में और गहरा डूब रहा है। क्या यह यह सिद्ध करता है कि उनकी शिक्षाओं में और उनके द्वारा प्रवचित में कुछ मौलिक गड़बड़ी थी है? एक आदमी परेशान है क्योंकि उसे परेशानी में धारित है। उसमें पहले से ही परेशानी की बूंद है, उसकी आत्मा स्वयं बीमार है। यह बीमारी, दुख और शोक का कैंसर उसकी आत्मा के गहराइयों में निहित है। उसकी पूरी कल्पना उसके गर्भाधान होते ही बनती है और इसलिए बुद्ध को असफल होना ही पड़ेगा, महावीर को असफल होना ही पड़ेगा, ईसा को असफल होना ही पड़ेगा, कृष्ण को असफल होना ही पड़ेगा। वे सभी पहले ही असफल हो चुके हैं।
हम यह स्वीकार।
नहीं कर सकते खुलकर, शर्म या शिष्टाचार की भावना के बहाने, लेकिन मानव दिन प्रतिदिन अधिक अमानवीय बन रहा है। इतनी बातचीत के बावजूद गैरहिंसा, प्रेम और सहिष्णुता के बारे में हमने केवल तेज छुरे से कोबाल्ट बॉम्ब तक पहुंचकर खुद को बेहतर बनाया है। मुझे बताया जा रहा है कि पहले विश्वयुद्ध के दौरान हमने लगभग 30 मिलियन लोगों को मार डाला और संघर्ष विराम के बाद हम शांति और प्रेम की बातें करते रहे। दूसरे विश्वयुद्ध में हमने 45 मिलियन लोगों को मार डाला और फिर हम एक बार फिर शांति और सहजवास के लिए बातचीत करने लगे। बर्ट्रेंड रसेल से लेकर विनोबा तक सभी कहते हैं कि शांति को बनाए रखा जाना चाहिए और फिर भी हम तीसरे महायुद्ध की तैयारी कर रहे हैं। और तुलना में इस युद्ध से पहले के वाले को बच्चों की तरह खेलने वाले होंगे। किसी ने कभी आइंस्टीन से पूछा था कि तीसरे विश्वयुद्ध में क्या हो सकता है। आइंस्टीन ने कहा कि वह तीसरे युद्ध के बारे में कुछ कह सकते नहीं थे, लेकिन उन्होंने चौथे विश्वयुद्ध के बारे में कुछ पूर्वानुमान कर सकते थे। आश्चर्यचकित प्रश्नकर्ता ने पूछा कि अगर आइंस्टीन तीसरे विश्वयुद्ध के बारे में कुछ नहीं कह सकते हैं, तो चौथे विश्वयुद्ध के बारे में वह कैसे कुछ कह सकते हैं? आइंस्टीन ने उत्तर दिया कि चौथे विश्वयुद्ध के बारे में एक निश्चित बात थी, और वह यह था कि चौथे विश्वयुद्ध नहीं होगा, क्योंकि तीसरे विश्वयुद्ध के बाद किसी का जीवन नहीं रहेगा। यह मानवता के नैतिक और धार्मिक शिक्षाओं का फल है, लेकिन कारण कहीं और है और उसे तत्काल संशोधन की जरूरत है। जब तक हम यौन क्रिया में सामंजस्य लाने, यौन को एक आध्यात्मिक व्याकरण प्रदान करने, यौन को समाधि के दरवाजे के रूप में श्रद्धांजलि देने में सफल होते हैं, तब तक एक बेहतर मानवता उत्पन्न नहीं हो सकती है।
जब तक यह होगा, यह निश्चित है कि आने वाली मानवता बुरी तरह से बुरी होगी, क्योंकि आज के कमजोर बच्चे यौन से गुजरेंगे और अपने आप से बुरे बच्चे पैदा करेंगे। प्रति नई पीढ़ी की गुणवत्ता बहुतंत्र से बहुतंत्र बनेगी, इसका कम से कम अंदाजा लगाया जा सकता है। लेकिन हम पहले से ही इतने नीचे पहुंच चुके हैं कि आगे और नीचे जाने का संभावना है। पूरी दुनिया अब पहले से ही एक विशाल मानव आश्रम बन गई है। उन आंकड़ों के आधार पर जिन्होंने तैयार की है, अमेरिकी मनोचिकित्सकों ने निर्णय किया है कि न्यूयॉर्क सिटी के आबाद का केवल 18% मानसिक स्वस्थ कहा जा सकता है। अगर केवल 18% मानसिक स्वस्थ है, तो शेष अस्तित्व आपके द्वारा बताए गए ओटीटेड हैं। और आप खुद ही हैरान होंगे कि आप में कितनी पागलपन छुपा हुआ है अगर आप एक कोने में शांत बैठकर एक क्षण के लिए अपने आत्मचिन्ह पर विचार करें। कैसे आप अपने पागलपन को नियंत्रित और दमन करते हैं, यह बिल्कुल दूसरी बात है। हालांकि थोड़ी सी भावनात्मक हानि और किसी भी आदमी को पूरी तरह से मनियाक बना सकती है। संभावना है कि सैकड़ों वर्षों के भीतर पूरी दुनिया एक विशाल मनोविकारालय बन जाएगी। बेशक एक पक्ष से देखें तो कई लाभ होंगे। हमें पागलपन के लिए उपचार की आवश्यकता नहीं होगी, हमें न्यूरोटिक्स का इलाज करने के लिए मानसिक चिकित्सकों की आवश्यकता नहीं होगी। कोई महसूस नहीं करेगा कि वह पागल है, क्योंकि पागल आदमी का पहला लक्षण यह होता है कि वह कभी भी नहीं मानता कि वह पागल है। यह बीमारी हमेशा बढ़ती जा रही है। यह बीमारी, यह मानसिक कष्ट, यह मानसिक अंधकार हमेशा बढ़ता है। एक नई मानवता कभी नहीं उत्पन्न हो सकती जब तक यौन को उच्च किया नहीं जाता, जब तक यौन क्रिया को दिव्य नहीं बनाया जाता है। मैंने तीन दिनों में कुछ विचारों पर जोर दिया है। एक नया आदमी पैदा होना चाहिए। मानव की आत्मा ऊंचाई को छूने, आकाश तक पहुंचने, चांद और तारों की तरह प्रकाशित होने, एक फूल की तरह खिलने, संगीत बनाने, नृत्य करने के लिए बेताब है। मानव की आत्मा चिंतित है, उसकी आत्मा प्यासी है, लेकिन मन अंधा है। वह एक दुर्गम चक्र में चक्कर लगाता है, वह इससे बाहर नहीं निकल सकता, वह इससे ऊपर नहीं उठ सकता है। क्या कारण है? एक कारगर यौन क्रिया के बिना हमारी वंशानुक्रमण की वर्तमान प्रक्रिया मूर्खता से भरी है, यह पागलपन से भरी है। और यह इसलिए है क्योंकि हमने यौन को समाधि के दरवाजे को खोलने के लिए सफल नहीं सत्यों से दूर ले जाते हैं, वे मानवता के शत्रु हैं।
वह जो हमें जीवन की किया है।
जो आपसे कभी सेक्स के बारे में सोचने का कहते हैं, वे आपके शत्रु हैं। उन्होंने आपको यह सोचने का अधिकार नहीं दिया है, इस पर विचार करने का अधिकार नहीं दिया है। अन्यथा यह कैसे संभव है कि हमने इस विषय के प्रति एक योग्य दृष्टिकोण अब तक विकसित नहीं किया है? और इसके अलावा वे लोग जो कहते हैं कि सेक्स का धर्म से कोई संबंध नहीं है, वे पूरी तरह गलत हैं, क्योंकि यह सेक्स की ऊर्जा एक परिवर्तित और उच्चीकृत रूप में धर्म के क्षेत्र में प्रवेश करती है। इस जीवन शक्ति की उच्चीकरण से मानव को वहां उठाया जाता है जिसके बारे में हम बहुत कम जानते हैं। उसकी यौन ऊर्जा का परिवर्तन मनुष्य को एक दुनिया में उठा देता है जहां मृत्यु नहीं है, कोई दुख नहीं है, केवल आनंद है, शुद्ध आनंद है। और जो भी उस ऊर्जा, उस जीवन शक्ति को प्राप्त करता है, वह अपने आप को उस सत्य चेतना के क्षेत्र में उठा सकता है, सच्चिदानंद के क्षेत्र में। लेकिन हमने इस ऊर्जा को बर्बाद किया है। हम वो बर्तन हैं जिनमें नीचे की ओर छेद है और हम इन बर्तनों का उपयोग कुएं से पानी निकालने के लिए कर रहे हैं। लेकिन इस प्रक्रिया में सारा पानी बह जाता है और हमें क्या मिलता है? वह एक खाली बर्तन है। हम वो नावें हैं जिनमें नीचे की ओर छेद है, हम केवल डूबने के लिए होंगे। ऐसी नाव कभी भी दूसरे किनारे तक पहुंच नहीं सकती, यह मध्यस्थल में डूबने के लिए निर्धारित है। सभी यह स्राव के गलत डिवर्जन के कारण है। जो लोग न्यूड फोटो दिखाते हैं, अश्लील किताबें लिखते हैं और शैलीश फिल्में बनाते हैं, वे इन ऊर्जा के लीकेज के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। इस प्रकार के विकृतियों के लिए जिम्मेदारी उन लोगों की है जो हमारे सेक्स के बारे में समझने में बाधा डाल दी है। इन लोगों के कारण ही नाग चित्र मांगे जाते हैं, यह अश्लील पुस्तकें बिकती हैं, न्यूड फिल्में बनती हैं और हम रोजाना देखते हैं विकृत और विलक्षण परिणाम। जिम्मेदार वह है जिन्हें हम साधु और तपस्वी कहते हैं। लेकिन यदि आप इसे गहराई से देखेंगे तो आप देखेंगे कि वे वास्तव में विश्वास की विज्ञापन एजेंट है। एक छोटी सी कहानी और मैं आज की बात को समाप्त करूंगा। किसी पादरी ने एक आसपास के गांव के चर्च में सेवा कार्य करने जा रहा था। उसने समय पर पहुंचने के लिए वहां पहुंचने के लिए लगभग दौड़ लगाई थी। अपने रास्ते में एक क्षेत्र को पार करते समय उसने एक निकट कुंडली में पड़ा हुआ एक घायल आदमी देखा। एक चाकू आदमी की छाती से बाहर निकल रहा था और वह खून बहा रहा था। पादरी ने सोचा कि उसे उठाकर और उसकी सेवा करना चाहिए, लेकिन दूसरी सोच में उसको लगा कि इससे उसके चर्च पहुंचने में देरी हो सकती है।
उसने अपने प्रवचन के लिए प्रेम का विषय चुना था। उसने निश्चित किया था कि वह ईसा के प्रसिद्ध उक्ति प्रेम ईश्वर है पर विस्तार से बातें करेगा। वह अपने रास्ते में जल्दी में था और मानसिक रूप से अपने टिप्पणियां तैयार कर रहा था। लेकिन घायल आदमी ने अपनी आंखें खोली और चिल्लाया, पिताजी, मुझे पता है कि आप चर्च में प्रेम के विषय पर उपदेश देने जा रहे हैं। मुझे भी चर्च जाना था, लेकिन डाकू ने मुझे छुरा मारकर यहाँ फेंक दिया है। सुनिए, अगर मैं बच जाऊं तो मैं लोगों को कहूंगा कि एक आदमी मारे जा रहा था सड़क के किनारे और उसको बचाने की बजाय आपने प्रेम पर उपदेश देने के लिए भाग लिया। मैं आपको चेतावनी देता हूं, मुझे नजरअंदाज मत करें। इससे पादरी को थोड़ा सा डर लगा। उसने महसूस किया कि अगर यह आदमी बच जाए और घटना को संबंधित करे तो गांव के लोग उसके प्रवचनों को सब कुछ बकवास कहेंगे। पादरी को मर जाने वाले आदमी की चिंता नहीं थी, बल्कि जनमत की चिंता थी, इसलिए उसने अनिच्छुक रूप से आदमी की ओर बढ़ा। जब वह और नजदीक आया, उसने आदमी का चेहरा और साफ देखा। यह किसी के साथ मिलता जुलता लग रहा था। उसने कहा, मेरे बेटा, ऐसा लगता है कि मैंने तुम्हें कहा, तुम्हें होना चाहिए।
घायल आदमी ने कहीं देखा है।
मैं शैतान हूँ और मेरा पुजारियों और धार्मिक नेताओं के साथ बहुत पुराने संबंध हैं। अगर मैं तुम्हें परिचित नहीं हूँ तो फिर और कौन होगा? तब पादरी ने उसे स्पष्ट रूप से याद किया। उसने चर्च में उसकी एक चित्र देखा था। उसने पीछे हटा दिया। उसने कहा, मैं तुम्हें बचा नहीं सकता। यह बेहतर है कि तुम मरो। तुम शैतान हो। हमें हमेशा से तुम्हारी मौत की कामना है और यह अच्छा है कि तुम मर रहे हो। मैं तुम्हें बचाने का प्रयास क्यों करूं? तुम्हें छूना भी पाप है। मैं अपने रास्ते जा रहा हूँ। शैतान ने ऊंचे स्वर में हंसते हुए कहा, सुनो, जिस दिन मैं मरूंगा तुम्हारा व्यापार बंद हो जाएगा। तुम मेरे बिना अस्तित्व में नहीं रह सकते। तुम वही हो जो तुम हो, क्योंकि मैं जीवित हूँ। मैं तुम्हारे व्यवसाय का आधार हूँ। तुम्हें बेहतर होगा कि मुझे बचाओ, क्योंकि अगर मैं मर जाऊं तो सारे पादरी और मंत्रियां बेरोजगार हो जाएंगे। वे समाप्त हो जाएंगे, उनकी और कोई आवश्यकता नहीं होगी। पादरी ने इसे एक सेकंड के लिए सोचा और इसमें सच्चाई को देखा। तत्काल उसने मर जाने वाले आदमी को अपनी कंधों पर उठाया और कहा, मेरे प्यारे शैतान, चिंता मत करो। मैं तुम्हें अस्पताल ले जा रहा हूँ इलाज के लिए। कृपया जल्दी ठीक हो जाओ। मत मरना, भगवान के लिए तुम सही हो। अगर तुम मरोगे तो हम बेरोजगार हो जाएंगे।
शायद आप सोच नहीं सकते कि शैतान पादरी की जड़ में है और पादरी शैतान के काम के पीछे है, लेकिन शैतान सेक्स के शोषण और सेक्स के शोषण में सब कुछ की जड़ है। धुंध के माध्यम से हम नहीं देख सकते कि पादरी सभी इस उत्साह के पीछे हैं कि पादरी द्वारा सेक्स की गिरावट के कारण यह और भी आकर्षक हो गया है, कि पादरी द्वारा सेक्स की निरंतर बदनामी के कारण मनुष्य और भी लुभावन बन गया है। जितना अधिक पादरी सोच को विनाश करने का प्रयास करते हैं, उतना ही यह रहस्यमय हो जाता है, उतना ही उत्कृष्ट होता है। मन असहाय है, मन सेक्स का गुलाम है और यह असहायता निंदनीय है। हम ज्ञान चाहते हैं, अज्ञान नहीं। ज्ञान स्वयं में शक्ति है और सेक्स का ज्ञान और भी बड़ी शक्ति है। सेक्स के बारे में अज्ञान में जीना खतरनाक है। संभावना है कि हम चांद तक न पहुंचे। चांद तक पहुंचने की वास्तविक आवश्यकता नहीं है। यदि हम चांद तक पहुंचे भी तो मानव बहुत अधिक लाभान्वित नहीं होंगे, और यदि हम प्रशांत महासागर में पाँच मील की गहराई तक नहीं पहुंच पाएं, जहां सूर्य की किरणें प्रवेश नहीं कर सकती, तो दुनिया खत्म नहीं हो जाएगी। इन चीजों को प्राप्त करने से मानवता को बहुत लाभ नहीं होने वाला है। यह भी अत्यंत महत्वपूर्ण नहीं है कि हम परमाणु को विभाजित करें या नहीं, लेकिन एक नए इंसान को उत्पन्न करने में सफल होने के लिए यह एक परम चिंता और एक जीवंत आवश्यकता का सवाल है कि हम सेक्स को स्वीकार करें, हम सेक्स को पूरी तरह से जानें, उसे समझें और उससे परे हो जाएं। मैंने पिछले तीन दिनों में आपको कुछ बातें समझाई हैं और कल मैं आपके प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करूंगा। आपके प्रश्नों को ईमानदारी से पूछा जाना चाहिए। जिस दृष्टिकोण से आपने आत्मा और भगवान के बारे में पूछा है वह ठीक नहीं है। यह जीवन का जीवन का सवाल है और केवल यदि आपके प्रश्न सीधे और ईमानदार हैं, हम इस विषय में गहराई से बातचीत कर सकते हैं। सत्य हमेशा खोजने के लिए तैयार है। हमें एक सच्ची, ईमानदार और जिम्मेदार जिज्ञासा की आवश्यकता है उसे जानने के लिए। लेकिन दुर्भाग्य से वह हमें कमी है।
अध्याय पाँच।
काम से भगवान की ओर। दोस्तों ने कई सवाल पूछे हैं। एक दोस्त ने पूछा है कि मैंने अपनी व्याख्यानों का विषय क्यों सेक्स चुना है। एक बड़े बॉम्बे बाजार में एक सार्वजनिक सभा आयोजित की गई थी और एक पंडित कबीर और उसके दर्शनिकता पर बोल रहा था। उसने उस दोपंक्ति को रटा, कबीरा खड़ा बाजार में लुकथी हाथ, जो घर बड़ाई आपना चले हमारे साथ। उसने कहा, कबीर बाजार के बीच में खड़ा है।
उसने अपनी लाठी हिलाई और लोगों को बुलाते हुए कहा, वही लोग मेरे पीछे चलने का साहस रखते हैं जो अपने घर को जलाने का साहस कर सकते हैं। मुझे यह दिखा कि लोग इस आह्वान से खुश थे और मैंने यह समझा कि वे लोग जो कबीर के इतने गहरे और उत्तेजनापूर्ण संदेश को सुनकर आराम महसूस कर रहे थे, वास्तव में अपने घर को जलाने और सत्य की खोज में निकलने का साहस रखते होंगे। ऐसे लोगों के साथ मैंने सोचा कि मैं सच्चाई से सीधे और खुलकर बात कर सकता हूँ, अपने दिल की गहराई से। लेकिन वास्तव में उनमें से कोई भी अपना घर छोड़ने या जलाने के लिए तैयार नहीं था। बिंदु यह है कि यदि कबीर वहां होते तो उन्हें यह परिस्थिति बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। हम सभी यहाँ कबीर ने क्या कहा है वह सुनने में आनंद लेते हैं, लेकिन कबीर ने वह कहा था जब वह तीन सौ वर्ष पहले वहां मौजूद थे, उनमें से कोई भी खुश नहीं था। मैं उसी भ्रांति के अधीन था जो कबीर यीशु थे। मनुष्य एक इस प्रकार का आश्चर्यजनक पशु है, वह उनके बारे में बात सुनकर आनंद लेता है जो मर चुके हैं और उन्हें मारने की धमकी देता है जो जीवित है। मुझे सत्य के बारे में कुछ कहना था, लेकिन सत्य के बारे में बात करने के लिए यह आवश्यक है कि वह असत्यों को उखाड़ा जाए जो मनुष्य ने सत्य मान लिए हैं। बहुत से सिद्धांत हम सत्य मानते हैं, वास्तव में असत्य है। जब तक इन असत्यों को प्रकट नहीं किया जाता है, सत्य की दिशा में पहला कदम नहीं उठाया जा सकता। मुझे कहा गया था कि प्रेम पर बोलना है, लेकिन मुझे यह अनुभास हुआ कि जब तक हम कुछ गलत समझाएं सेक्स और काम के बारे में हमारे रास्ते में होंगी, हम कभी भी प्रेम को समझ या मूल्यांकन करने में सक्षम नहीं होंगे। जब तक ऐसी गुमराही भरी धारणाएं हैं, हम जो कुछ भी प्रेम के बारे में कहते हैं वह अधूरा होगा, बेकार होगा, असत्य होगा। इसलिए इस पर मुख्यता देने के लिए मैंने उस विशेष सभा में काम और सेक्स के बारे में बात की। मैंने कहा कि सेक्स ऊर्जा खुद को प्रेम में परिणामित कर सकता है। यदि कोई व्यक्ति कीड़ा, जो अपने आप में गंदा और बदबूदार होता है, खरीदता है और उसे अपने घर के सामने की सड़क पर संग्रहित कर लेता है, तो यह किसी भी गुजरने वाले के लिए कठिनता पैदा करेगा। लेकिन अगर वह कीड़ा अपने बगीचे पर फैला देता है तो उसके बीज बढ़ेंगे, बीज पौधों में बदल जाएंगे और पौधे फूलों को देंगे और उनकी सुगंध सभी को आमंत्रित करेगी। गुजरने वाले आकर्षित हो जाएंगे।
आपने शायद इसके बारे में कभी सोचा नहीं है, लेकिन एक फूल की सुगंध कुछ नहीं है बल्कि कीड़े की बदबू बीज से पौधे के माध्यम से ऊपर उठती हुई कीड़े की बदबू फूल की सुगंध में बदल जाती है। एक खराब बदबू मीठी इत्र में परिणामित हो सकती है। उसी तरह सेक्स प्रेम में बदल सकता है। लेकिन जो सेक्स से घृणा करता है वह कैसे प्रेम से भरा हो सकता है? जो सेक्स का शत्रु है उसे सेक्स कैसे परिणामित कर सकता है? इसलिए मैंने ललकार दी से कि काम को समझने, सेक्स को जानने की आवश्यकता को बल दिया। कल मैंने बताया था कि सेक्स को परिणामित किया जाना चाहिए। मुझे लगा कि वे लोग जो अपने घरों को जलाने के सवाल पर विचार कर पा रहे थे, वे कुछ सीधी बातें सुनने के लिए खुश होंगे। लेकिन मैं दुखी था कि मेरी इस बहस के समापन पर मैंने देखा कि वह सभी अधिकारी जो मंच पर थे, उन मित्रों ने जो सभा का आयोजन कर रहे थे, वे भूतपूर्व हो गए थे। जब मैं नीचे की ओर चलते हुए इसे छोड़ने के लिए मार्ग पर चला गया तो मैंने उनमें से किसी को भी नहीं देखा। मैंने सोचा कि शायद उन्होंने अपने घर जलने की स्थिति में भागे होंगे, लेकिन अधिक संभावना से वे अपनी खुद की आग बुझाने के लिए घर की ओर दौड़ गए थे। मैंने स्वीकार करने के लिए यहाँ तक किया कि आपको देखने के लिए कोई मुख्य आयोजक उपस्थित नहीं था। जो सफ़ेद टोपियां थी, जो कादी पहने हुए लोग थे, जिनके साथ कोई नहीं था, उन्होंने मंच पर नहीं थे, वे बातचीत के पूर्व में ही बहुत दूर भाग गए थे। नेताएं वास्तव में बहुत कमजोर प्रजाति हैं और तेज भी। वे अपने अनुयायियों से पहले भाग लोग मेरे पास आए, कुछ उत्साही पुरुष और महिलाएं, कुछ बड़े, कुछ छोटे।
लेकिन कुछ साहसी भाग जाते हैं।
उन सभी ने कहा कि मैंने उन्हें वह बातें बताई थी जो किसी ने पहले कभी नहीं कही थी। उन्होंने कहा कि उनकी आंखों को खोल दिया गया था, कि उन्हें अंदर से काफी हल्का महसूस हो रहा था। उनकी आंखों में, उनकी आनंद की आंसुओं में कृतज्ञता की भावना थी। उन्होंने मुझसे यह कहने के लिए कहा कि क्रम की पूर्ति करूं। वे ईमानदार लोग जीवन को समझने के लिए तैयार थे। उन्होंने पूछा कि क्या मैं इस विषय पर विस्तार से विवरण करूंगा, और यह मेरे बॉम्बे लौटने के कारण का एक कारण था। बड़ी संख्या में लोग इकट्ठे हो गए थे जब मैं भवन से बाहर निकला और लोग मुझे उसके लिए बधाई दी। फिर हालांकि नेताएं भाग गई थी, मुझे लगा कि जनता मेरे साथ है और वहीं मैंने तय किया कि मैं इस विषय पर पूर्ण विवरण करूंगा।
इसी कारण मैंने यह विषय चुना। एक और कारण यह था कि वे जो मन से भाग गए थे, वह लोग सभी जगह बता रहे थे कि मैंने ऐसी सहनशील बातें कही थी जिससे धर्म नष्ट हो जाएगा, कि मैंने ऐसी बातें कही थी जो लोगों को धार्मिक बना देगी। और इसलिए उनके जवाब में मुझे अपने दृष्टिकोण की विस्तार से बताने का आभास हुआ। मैंने महसूस किया कि उन्हें यह जागृत करना चाहिए कि लोग सेक्स के बारे में बातें सुनकर अधार्मिक नहीं होंगे, बल्कि उल्टे लोग अधार्मिक हैं क्योंकि उन्होंने अब तक सेक्स को समझा नहीं। अज्ञान आपको अधार्मिक बना सकता है, ज्ञान कभी भी आपको अधार्मिक नहीं बना सकता है। और मैं कहता हूँ, यदि ज्ञान धार्मिकता का कारण बना सकता है तो मुझे फिर भी ज्ञान पसंद है। लेकिन बेशक ऐसा नहीं है। ज्ञान धर्म है और अज्ञान अधर्म है। और इसके अलावा एक ऐसा धर्म जो ज्ञान की कमी पर चलता है, वास्तव में धर्म नहीं है, यह अधर्म है, और जितना जल्दी हम इससे मुक्त हो जाएं, उतना ही अच्छा है। जो आलोक की कमी कर रहा है वह आलोक नहीं है, यह आलोक के रूप में अंधकार है। नहीं, प्रकाश हमेशा प्रकाश को बुलाता है, ज्ञान हमेशा ज्ञान का स्वागत करता है। और याद रखें, धर्म कुछ और नहीं है बल्कि उच्च ज्ञान की खोज के लिए, उस पूर्ण प्रकाश की साक्षात्कार के लिए। अज्ञान, अंधकार हमेशा हानिकारक होता है। यदि मानवता और भी गिरती है, यदि कोई पूर्ण विकृति होती है, यदि मानवता सेक्स के अज्ञान के कारण पूरी तरह से न्यूरोटिक हो जाती है, तो दोष उन लोगों पर नहीं होगा जो सेक्स के विषय पर विचार करते हैं, बल्कि उन तकनीकी धरोहरों के सामने जिन्होंने नैतिकता और धर्म के प्रवक्ताओं के नाम पर मानव को जान की बंधन में डालने का प्रयास किया है। लेकिन इन अत्याचारपूर्ण नेताओं के बिना मानवता बहुत पहले ही सेक्स से मुक्त हो जाती। सेक्स सामान्य है, लेकिन सेक्स के आविष्कार को इन गुरुओं तक पहुंचाया जा सकता है। इस हानिकारक स्थिति को इसलिए कभी भी नहीं दूर किया जा सकता है क्योंकि सेक्स के बारे में अज्ञान है। मैं जीवन के किसी भी स्तर पर अज्ञान के पक्ष में नहीं हूँ। मैं सदैव सच्चाई का स्वागत करने के लिए तैयार हूँ, किसी भी खतरे में। मुझे यह अनुभव हुआ कि यदि एक भटकी हुई सत्य की किरण भी लोगों में इतना उत्तेजना पैदा कर सकती है, तो उच्च गुणस्तर की चर्चा करना उचित है, ताकि यह सवाल स्पष्ट हो सके कि सेक्स के ज्ञान से मनुष्य को धार्मिक या अधार्मिक बनाता है। यह पृष्ठभूमि है, यही कारण है कि मैंने इस विषय को चयन किया है।
इसके बिना मुझे इस विषय को चुनने का विचार नहीं होता, इसके बिना मैं इस विषय पर बात नहीं करता। और इसलिए जिन्होंने इस अवसर को बनाया और मुझे अप्रत्यक्ष रूप से इन व्याख्यानों के लिए इस विषय को चुनने का मौका दिया है, उन्हें कुछ आभार मिलना चाहिए। इसलिए यदि आप मुझे इस विषय को चुनने के लिए धन्यवाद देने का इरादा रखते हैं तो कृपया ऐसा न करें, बल्कि उन्हें बधाई दे जो मेरे बारे में भ्रांतिपूर्ण बातें फैला रहे हैं। उन्होंने मुझे इस विषय को चुनने के लिए मजबूर किया है।
अब विषय पर आने के लिए।
एक दोस्त ने पूछा है, यदि सेक्स का रूपांतरण प्रेम में होता है तो क्या आप तब यह मतलब है कि माँ अपने बच्चे से प्रेम करती है क्योंकि सेक्स के कारण है? दूसरों ने भी समर्थन करने वाले प्रश्न पूछे हैं। इसे समझने में सहायक होगा। यदि आप ध्यान से सुने हैं तो आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया कि सेक्स के अनुभव में एक गहराई है, जिस गहराई तक एक व्यक्ति सामान्यतः नहीं पहुंचता है। इसमें तीन स्तर हैं और मैं अब इनके बारे में बोलना चाहता हूँ। सेक्स का पहला स्तर उपभोक्ता स्तर है। उदाहरण के लिए, किसी आदमी को वेश्या के पास जाता है। वहां उसका अनुभव केवल भौतिक हो सकता है। एक वेश्या अपने शरीर को बेच सकती है, लेकिन अपने दिल को नहीं बेच सकती और बेशक आत्मा को बेचने का कोई तरीका नहीं है। इस स्तर पर शरीर मिलते हैं, जैसे कि बलात्कार में। बलात्कार में दिल या आत्मा का मिलना नहीं होता है, बलात्कार केवल भौतिक स्तर पर होता है। आत्मा को बलात्कार करने का कोई तरीका नहीं है, बलात्कार का अनुभव केवल भौतिक होता है। सेक्स का प्राथमिक अनुभव भौतिक स्तर पर है, लेकिन जो लोग यहाँ ठहरते हैं, वे कभी भी सेक्स के पूर्णतम अनुभव तक पहुँच नहीं सकते। उन्हें कभी वह गहराइयां नहीं मिल सकती जिनके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। इन दिनों अधिकांश लोग भौतिक स्तर पर रुक गए हैं। इस संबंध में यह जानना महत्वपूर्ण है कि उन देशों में जहां प्रेम के बिना विवाह होता है, सेक्स भौतिक स्तर पर स्थित रहता है। यह कभी भी इस स्तर से परे नहीं बढ़ सकता। ये विवाह दो शरीरों के हो सकते हैं, लेकिन कभी भी दो आत्माओं के नहीं हो सकते। प्रेम केवल दो आत्माओं के बीच हो सकता है। विवाह का एक गहरा मतलब हो सकता है अगर यह प्रेम के लिए होता है, लेकिन जो विचारणकर्ताओं और ज्योतिषियों की गणना के कारण या जाति, वर्ग या धन के मामले में होते हैं, वे कभी भी भौतिक स्तर से परे नहीं जा सकते हैं।
इस प्रणाली का एक लाभ है उस संदर्भ में कि शरीर मन से अधिक स्थिर है और इसलिए एक समाज में जहां विवाह का आधार शरीर है वहां विवाह स्थिर होंगे। वे दीर्घकालिक रहेंगे क्योंकि शरीर अस्थिर नहीं है, क्योंकि शरीर एक लगभग स्थिर कारक है और इसमें परिवर्तन बहुत धीरे, लगभग अनुभूति रूप से होता है। शरीर स्थिरता की स्थिति में है और उन समाजों ने जो विवाह संस्था को स्थिर करने की आवश्यकता महसूस की, मोनोगैमी के साथ रहने की, परिवर्तन के लिए कोई संभावना नहीं छोड़ने की, को प्रेम से हटाना पड़ा, उन्हें प्रेम को उखाड़ना पड़ा। क्योंकि हृदय प्रेम की आसन है और हृदय अस्थिर है। विवाह के उन समाजों में तलाक अवित्तीय है जहां विवाह प्रेम पर आधारित है। उन समाजों में कभी भी स्थिर विवाह नहीं हो सकते क्योंकि प्रेम द्रव्य है। हृदय कपूरी है, शरीर स्थिर स्थिर है। यदि आपके यार्ड में एक पत्थर है तो शाम को यह सुबह की तरह वही जगह होगा। लेकिन एक फूल सुबह में खिलता है और शाम तक झुक जाता है, जमीन पर गिर जाता है। पत्थर एक अजीब वस्तु है, जो कुछ भी यह सुबह था वही शाम में भी होगा। शारीरिक स्तर पर बनाए गए विवाह स्थिरता लेकर आएगा, लेकिन यह एक पत्थर की तरह होगा, बस इसी तरह। इस प्रकार के विवाह समाज के हित में है, लेकिन व्यक्ति के लिए हानिकारक है। इस तरह के विवाहों में पति और पत्नी के बीच यौन संबंध गहरे क्षेत्रों को छूने में नहीं आता है, यह केवल एक यांत्रिक नियमितता बन जाता है। क्रिया बस सर्वदा दोहराई जाती है और यह उबाला हुआ हो जाता है, कुछ और नहीं होता और प्रतिभागी लगातार कुछ भी होते जा रहे हैं। एक वेश्या के पास जाने और प्रेम के बिना विवाह में कोई बड़ा अंतर नहीं है। आप एक रात के लिए एक वेश्या को खरीदते हैं, जबकि आप अपने पूरे जीवन के लिए एक पत्नी को खरीदते हैं। यही एकमात्र अंतर है। जब प्रेम नहीं होता है तो एक खरीदारी हो रही है, चाहे आप एक रात के लिए एक महिला को किराए पर ले रहे हों या जीवन भर के लिए व्यवस्थाएं कर रहे हों। बेशक दिन प्रतिदिन के संबंध के कारण किसी प्रकार का एक प्रतिष्ठान आता है और हम उसे प्रेम कहते हैं। यह प्रेम नहीं है, प्रेम कुछ और है। ये विवाह केवल शारीरिक होते हैं और इसलिए यह संबंध शारीरिक से कभी भी गहरा नहीं जा सकता है। प्रेम के बारे में किसी भी मैनुअल और शास्त्र का विवेचन वात्स्यायन से कोका पंडित तक शारीरिक स्तर से अधिक नहीं जाता है, हृदय का है।
और स्तर मानसिक मन का।
उन जो प्रेम में पड़कर फिर विवाह करते हैं, उनके विवाह शारीरिक स्तर से थोड़ा आगे, थोड़ा गहरा जाते हैं।
वे हृदय तक पहुंचते हैं, वे मानसिक गहराई तक पहुंचते हैं, लेकिन मौनोत्साही के कारण वे हर दिन शारीरिक स्तर पर पलट जाते हैं। पश्चिम में पिछले 200 वर्षों में विकसित हुई विवाह संस्था इसी स्तर पर है और इसके कारण उनके समाज वितर्कित और लुटेरे हैं। इसका कारण यह है कि आप मन पर निर्भर नहीं कर सकते। आज मन कोई एक चीज चाहता है, कल यह कुछ और मांगेगा। यह सुबह कुछ और चाहता है और शाम को कुछ और। वह जो अब महसूस कर रहा है वह कुछ ही क्षण पहले के महसूस से पूरी तरह अलग होगा। शायद आपने सुना हो कि लॉर्ड बायरन जब वह अंत में विवाह करने जा रहे थे तो उन्होंने कम से कम साठ से सत्तर महिलाओं के साथ सांगीतिक रूप से संबंध बनाए थे। लेकिन जैसे ही उन्होंने अपनी नई दुल्हन के साथ गिरजा से बाहर निकला, उन्होंने एक सुंदर महिला को गुजरते हुए देखा। उनकी सुंदरता से उनका ध्यान बटोरा गया और कुछ ही क्षण के लिए उन्होंने अपनी नई पत्नी, अपने हाल के विवाह को भूल दिया। लेकिन उन्होंने बहुत ही ईमानदार आदमी होने की बात की, क्योंकि जैसे ही वह अपनी नई पत्नी के साथ कैरेज में बैठे, उन्होंने उससे कहा, क्या तुमने ध्यान दिया? एक अजीब बात हुई अभी। कल जब हम विवाहित नहीं थे, मैं चिंतित था कि क्या मुझे वास्तव में तुम्हें पकड़ पाऊंगा या नहीं। तुम मेरे मन में एकमात्र महिला थी, लेकिन अब जब मैं वास्तव में तुम्हारे साथ विवाहित हूँ, तो मैंने गिरजा की सीढ़ियों से नीचे आते समय सड़क के किनारे एक सुंदर महिला को देखा और मैंने एक पल के लिए तुम्हें भूल गया। मेरा मन उस महिला के पीछे दौड़ने लगा। मेरे मन में आया, मुझे शायद उस महिला को पा सकता हूँ क्या? मन बहुत ही अस्थायी होता है और इसलिए ऐसे समाज ने जो परिवार जीवन को स्थिर करना चाहते थे, उन्होंने विवाह को मानसिक स्तर तक पहुंचने नहीं दिया। उन्होंने प्रयास किया कि विवाह को शारीरिक स्तर पर ही रोका जाए। उन्होंने कहा, विवाह करो, लेकिन प्रेम से नहीं। अगर विवाह के बाद प्रेम में बदल जाते हो तो ठीक है, अन्यथा जैसा होना चाहिए वैसा होने दो। स्थिरता शारीरिक स्तर पर संभव है, लेकिन मानसिक स्तर पर यह बहुत कठिन है। मानसिक स्तर पर यौन अनुभव मानसिक स्तर पर गहरा और सूक्ष्म है और इसलिए पश्चिम में अनुभव पूर्ण होता है पूर्व की तुलना में। पश्चिम के मनोवैज्ञानिक फ्रॉयड से जंग तक इस दूसरे स्तर के यौन के बारे में लिखते हैं, मानसिक स्तर के बारे में। लेकिन जो यौन मैं बात कर रहा हूँ वह तीसरे स्तर का है, जिसे अब तक पूर्व में भी नहीं और पश्चिम में भी नहीं समझा गया है। वह यौन का तीसरा स्तर आध्यात्मिक स्तर है। क्योंकि शरीर निर्जीव है, इसलिए शारीरिक स्तर पर एक प्रकार की स्थिरता है।
आध्यात्मिक स्तर पर भी एक प्रकार की स्थिरता है, क्योंकि उस स्तर पर भी कोई परिवर्तन नहीं है, वहाँ सब शांत है, वहाँ यह शाश्वत है। इन दो स्तरों के बीच मानसिक स्तर मौजूद है। यह अस्थिर है, जैसे कि याद। पश्चिम का अनुभव इस स्तर पर है और इसलिए विवाह टूटते हैं और परिवार विघटित होते हैं। जो मानसिक स्तर की मिलान से उत्पन्न होता है, वह स्थायी परिवार स्थिति नहीं उत्पन्न कर सकता और अब पश्चिम में यह प्रवृत्ति तलाक की दिशा में है। तलाक अब प्रति दो साल में होते हैं, लेकिन यह हर दो घंटों में भी हो सकता है। किसी का मन एक घंटे में भी बदल सकता है। पश्चिम का समाज वितर्कित है। तुलना में पूर्वी समाज स्थायी रहा है, लेकिन पूर्व ने भी यौन के सूक्ष्म और उदात्त गहराइयों को समझने में सक्षम नहीं हो सका है। वह एक आदमी और एक महिला जो आध्यात्मिक स्तर पर मिल सकते हैं, जो आध्यात्मिक रूप से एकता स्थापित कर सकते हैं, भले ही एक बार वह महसूस करते हैं कि उन्होंने आने वाली अनगिनत जीवनों के लिए एकता स्थापित की है। वहाँ एक गहरी तलता है, अकाल और शुद्ध आनंद विवाह की दहेज है। जो यौन मैं बात कर रहा हूँ, वह आध्यात्मिक यौन है, दैहिक अनुभव है। मुझे यौन की आध्यात्मिक दिशा की इच्छा है।
जैसा कि मैंने आपको कहा।
एक पुरुष और एक महिला केवल एक समय के लिए मिलते हैं। उनकी आत्माएं भी मिलती हैं, लेकिन केवल एक क्षण के लिए, जबकि बच्चा माता के गर्भ में नौ महीने तक रहता है। इस अवधि के दौरान इसका अस्तित्व माता के साथ एक होता है। पति भी पत्नी से इस स्तर पर मिलता है जहां केवल अस्तित्व है, जहां केवल होने है, लेकिन यह केवल एक क्षण के लिए होता है और फिर वे अलग हो जाते हैं। पति और पत्नी केवल एक क्षण के लिए मिलते हैं और फिर दूर हट जाते हैं। इसलिए जो माँ अपने बच्चे के साथ रखती है, वह उसी प्रकार उसके पति के साथ संभव नहीं है, ऐसा कभी नहीं हो सकता है। गर्भ में बच्चा माँ की सांस लेता है, उसका हृदय माँ के हृदय के माध्यम से धड़कता है। बच्चा माँ के रक्त और जीवन के साथ एक है, उसका कोई व्यक्तिगत अस्तित्व नहीं है, अब तक वह अभी तक माँ का हिस्सा है। कोई पुरुष किसी स्त्री की उपभोग को एक बेटा कितना पूरा कर सकता है, कोई पति कभी अपनी पत्नी को उस गहरी आत्मीयता का आभास नहीं करा सकता है जो एक बेटा उसे दे सकता है। साथ ही एक स्त्री की पूर्ण विकास अधूरा है जब तक वह माँ नहीं बनती।
जब तक वह मातृत्व को प्राप्त नहीं करती, एक स्त्री के व्यक्तित्व की पूर्ण किरण उसकी सुंदरता की अधिकतम किरण नहीं हो सकती है। एक स्त्री कभी पूरी तरह से संतुष्ट नहीं हो सकती जब तक वह माँ नहीं बनती है, जब तक उसने माँ और बच्चे के बीच मौजूद गहरे आध्यात्मिक संबंध को नहीं जाना है। इसके साथ कृपया ध्यान दें कि जैसे ही एक स्त्री माँ बनती है, उसकी सेक्स की ओर स्वच्छंदता आत्मत्राणित रूप से कम होती है। उसने मातृत्व का गहरा स्वाद चखा है, नौ महीने तक उसने धड़कते नए जीवन के साथ सहज किया है और अब उसे सेक्स के प्रति कम आकर्षण है। कभी-कभी पति को उसकी उदासी से हैरानी होती है क्योंकि उसका पिता बनना उसके सेक्स के प्रति दृष्टिकोण में कोई बदलाव नहीं लाता, उसके पास जन्म के प्रक्रिया के साथ कोई गहरा संबंध नहीं है। जिस नए जीवन का जन्म हुआ है, उसके पिता को आध्यात्मिक एकता का एहसास नहीं होता है। माँ बनने से एक स्त्री में एक मौलिक परिवर्तन आता है, लेकिन पितृत्व बस एक सामाजिक संस्था है। एक बच्चा पिता के बिना बड़ा हो सकता है, लेकिन उसका माता के साथ एक गहरा संबंध है। एक नए प्रकार के आध्यात्मिक भलाइयों से एक स्त्री को भरपूरता होती है जब उसके बच्चे का जन्म होता है। यदि आप एक माँ और एक जो माँ नहीं बनी है, इनके व्यक्तित्व में, उनके प्रस्तुत करने के तरीके में अंतर को महसूस करेंगे, उनकी आसानी की भावना में। एक माँ में आपको एक चमक, एक शांति मिलेगी, वह शांति जो आप प्रदर्शित करते हुए एक मैदान में पहुंच गई नदी में देखते हैं, लेकिन जो अब तक माँ नहीं बनी है, उसमें आपको पहाड़ों के माध्यम से बह रहे एक नदी की तरह की एक प्रकार की फुहारपन महसूस होगी, गड़गड़ाती गड़गड़ाती अपने किनारों से बहकर मैदान की ओर धावा करती हुई। एक स्त्री माँ बनने के बाद आंतरिक रूप से शांत, शांत और सुरमा हो जाती है। इस संबंध में मैं यह भी कहना चाहता हूँ कि वे स्त्रियां जो जैसा कि आज पश्चिम में सामान्य है, जिन्हें सेक्स के प्रति एक आक्रामक इच्छा है, वे वे स्त्रियां हैं जो माँ नहीं बनना चाहती है। मातृत्व के बाद एक स्त्री की सेक्स के प्रति आकर्षण अचानक कम हो जाता है और पश्चिमी स्त्री जो माँ बनने से इनकार करती है, वह इसलिए कर रही है क्योंकि उसे पता है कि जैसे ही वह माँ बनती है, उसका सेक्स में रुचि खत्म हो जाएगा। वह अपनी सेक्स में प्रवृत्ति को माँ न बनकर समर्थन कर रही है। कई पश्चिमी देशों की सरकारें इसके बारे में चिंतित हैं। यदि यह जारी रहता है तो उनकी जनसंख्या के साथ क्या होगा? पूर्व चिंतित है बढ़ोतरी के बारे में, लेकिन पश्चिमी देशों में कुछ देश घटने के बारे में भी चिंतित हैं।
कुछ भी किया नहीं जा सकता अगर स्त्रियां निर्धारित करती हैं कि वह मां नहीं बनेंगी क्योंकि उन्हें पता है कि वह सेक्स में रुचि खो देगी। कानून द्वारा एक परिवार नियोजन कार्यक्रम को लागू किया जा सकता है, लेकिन कोई कानून स्त्री को मां बनाने के लिए मजबूर नहीं कर सकता है। पश्चिमी देशों की इस समस्या ने हमारी जनसंख्या विस्फोट की समस्या से ज्यादा जटिल है। हम वृद्धि को बल द्वारा या कानूनी रूप से रोक सकते हैं, लेकिन पश्चिमी देश संवैधानिक रूप से अपनी संख्या बढ़ा नहीं सकते। आने वाले 200 वर्षों में इस समस्या का पश्चिम में विशाल मामूला रूप से बढ़ने का संभावना है और पूरे समय के साथ पश्चिमी मानव शक्ति कम होगी। उन्हें महसूस कराने के लिए वे स्त्रियों से मां बनने के लिए सहमत करना होगा। उनके कुछ मनोवैज्ञानिक लोग बाल विवाह के पक्ष में आने लगे हैं। एक स्त्री यौवन में प्रवेश करती है, वह मां बनने में रुचि नहीं रखेगी, उसकी अधिक रुचि सेक्सुअल आनंद में होगी, इसलिए उनके मनोवैज्ञानिक लोग लोगों को युवा होने पर विवाह करने की सलाह दे रहे हैं। फिर उन मामलों में महिलाएं मां बनने से पहले उन्हें कोई और विचार नहीं आएगा। इसी वजह से पूर्व में बाल विवाहों के पीछे एक और कारण था। उन्होंने जानते थे कि एक लड़की जब यौवन में प्रवेश करती है तब वह विवाह और मां बनने की इच्छा नहीं करेगी। जब वह यौवन की अवस्था में, जब उसे सेक्स की सच्चाई का आदर्श हुआ, जब उसने इसका स्वाद बढ़ा लिया। यह मानसिकता, यह यौन आकर्षण की अत्यधिक आकर्षण महिलाओं में इस समय तक है जब तक उन्हें नहीं पता होता कि वे मां बनकर क्या प्राप्त करेंगी। लेकिन इसे वे केवल मां बनने के बाद ही महसूस कर सकती हैं। इससे पहले इसका कोई अंदाज नहीं लगाया जा सकता इतना संतुष्ट क्यों होती है।
एक स्त्री ने माँ बनने के बाद है।
यह इसलिए है क्योंकि उसने अपने बच्चे के साथ एक दिव्य, अविरल अनुभव किया है, आध्यात्मिक सेक्स का। और इसी कारण है कि माँ और बच्चे के बीच इतनी गहरी आत्मीयता है। एक स्त्री अपने बच्चे के लिए अपनी जान देगी, लेकिन अपने बच्चे की जान लेने का विचार तक नहीं कर सकती है। एक पत्नी अपने पति को मार सकती है, यह अक्सर होता है, और यदि वह यह वास्तविक रूप से नहीं करती है, तो वह उसी बात का परिस्थिति बना सकती है जिससे यह समान हो। लेकिन उसके बच्चे के साथ वह कभी भी इस तरह की चीज का सोच नहीं सकती है। इसलिए है कि उसके बच्चे के साथ रिश्ता इतना गहरा है, इतना आत्मीय है। लेकिन इसी साथ मैं कहना चाहता हूँ कि जब एक स्त्री अपने पति के साथ एक गहरा संबंध बनाती है, तो पति भी उसके लिए एक बच्चा बन जाता है। तब वह उसका पति नहीं रहता है। यहाँ इस सभा में कई पुरुष और स्त्रियां बैठी हैं।
मैं यहाँ मौजूद पुरुषों से यह पूछना चाहता हूँ कि जब वे अपनी पत्नियों के प्रति पूर्ण प्रेम के भाव में होते हैं तो क्या वे बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह नहीं व्यवहार करते हैं? क्या आप जानते हैं कि एक पुरुष का हाथ स्वच्छंदता में एक स्त्री की स्तन की ओर स्वतंत्र रूप से खींच जाता है? यह एक माँ की दूध की ओर बढ़ते एक छोटे बच्चे का हाथ है। जैसे ही एक पुरुष को किसी स्त्री के प्रति प्रेम होता है, वह स्वतंत्र रूप से उसके स्तन की ओर हाथ बढ़ाता है। क्यों? प्रेम का स्तन के साथ क्या संबंध है? या सेक्स के साथ? सेक्स का स्तन के साथ कोई वास्तविक संबंध नहीं है, लेकिन एक बच्चे का माँ के स्तन के साथ गहरा संबंध है। से सामग्री में उसने जागरूकता में डूबा है कि उसका संपर्क स्तन जीवन रेखा के साथ है। जब एक पुरुष गहरे प्रेम में ओवरफ्लो होता है तो वह एक बेटा बन जाता है और स्त्री का हाथ कहा जाता है। उसका हाथ पुरुष के सिर की ओर पहुंचता है, उसके अंगुलियां उसके बालों को सहला रही है। यह उसके बेटे के बालों को सहलाने की याद है, वह अपने बेटे के बालों को सहला रही है। इसलिए अगर पूर्णता से आध्यात्मिक स्तर पर प्रेम खिलता है तो पति बेटा बन जाता है, इसलिए पति को एक बेटा बनना चाहिए। तब हमें पता चलता है कि हमने सेक्स के तीसरे परत में पहुंच लिया है, आध्यात्मिक स्तर पर। लेकिन हम इस रिश्ते के पूरी तरह से अज्ञान हैं। पति और पत्नी के बीच का संबंध एक यात्रा का आरंभ है और समाप्ति नहीं। और ध्यान रखें, क्योंकि यह एक यात्रा है, पति और पत्नी हमेशा तनाव की स्थिति में होते हैं। यात्रा हमेशा थका देने वाली होती है, शांति केवल गंतव्य पर ही पाई जाती है। पति और पत्नी कभी भी शांत नहीं होते क्योंकि वे हमेशा चलते रहते हैं, हमेशा सड़क पर होते हैं और अधिकांश लोग रास्ते पर मर जाते हैं, गंतव्य तक कभी नहीं पहुंचते। इसके कारण पति और पत्नी के बीच हमेशा टकराहट है, यहाँ सारे समय की टकराहट है और इसे हम प्रेम कहते हैं। दुर्भाग्यवश न तो पति समझता है और न ही पत्नी टकराहट, झगड़ा की असली वजह को। वे हर एक को लगता है कि उन्होंने गलत चुनाव किया है। पति को लगता है कि अगर उसने किसी और स्त्री से शादी की होती तो सब कुछ बेहतर हो जाता, और पत्नी को लगता है कि अगर उसने किसी और पुरुष से शादी की होती तो सब कुछ शायद ठीक हो जाता। मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह दुनिया के सभी जोड़ों का यह अनुभव है।
यदि आपको अपने संगी को बदलने का अवसर मिला, स्थिति एक इंच भी बदलने की जरूरत नहीं होगी। यह एक कब्र को कब्रगाह से लेकर कंबल के साथ कंबल बदलने के समान होगा। आप थोड़ी देर के लिए राहत महसूस करेंगे, लेकिन फिर आप देखेंगे कि वजन फिर से वैसा ही हो गया है। पश्चिम में, जहां तलाक प्रचलित है, इस अनुभव का यह है कि नई पत्नी बहुत जल्दी पुरानी की तरह होती है और एक दिवस के भीतर नया पति भी वैसा ही साबित होता है। कारण सतह पर नहीं मिलता है, बल्कि गहराई में है। कारण व्यक्ति, पुरुष या स्त्री के साथ कुछ नहीं है। कारण यह है कि विवाह एक यात्रा है, एक प्रक्रिया है। विवाह न तो लक्ष्य है और न ही उद्देश्य। उद्देश्य तब तक पहुंचा जाएगा जब स्त्री मां बनेगी और पुरुष बेटा के संबंध में कुछ पूछा है।
एक दोस्त ने इस सवाल के बनेगा।
उसने कहा है कि वह मुझे यौन विषय में प्राधिकृत नहीं मानता है। उसने कहा है कि उससे भगवान के बारे में पूछा जा सकता है, लेकिन यौन विषय पर नहीं। उसने कहा है कि वह और कुछ दोस्त यहाँ भगवान के बारे में सुनने आए हैं और इसलिए मैं केवल भगवान के बारे में ही बात करूं। शायद उन्हें यह ज्ञात नहीं है कि किसी से जो वे यौन विषय में भी प्राधिकृत नहीं मानते, उससे भगवान के बारे में पूछा जाना निरर्थक है। क्या आप पहले बेस कैंप के बारे में किसी से सोने के चोटी के बारे में पूछेंगे जो पहले कदम के बारे में कुछ नहीं जानता है? अगर यह जो कुछ मैं यौन विषय में कहता हूँ वह आपके लिए स्वीकृत नहीं है, तो आपको भगवान के बारे में मेरे पास पूछना भी नहीं चाहिए। अगर मुझे पहले कदम के बारे में बात करने के लिए उचित नहीं माना जाता है, तो मुझसे आखिरी कदम के बारे में बात करने का कैसे योग्यता है? इस सवाल के पीछे मनोविज्ञान है कि काम और राम, कामुकता और परमात्मा अब तक एक दूसरे के दुश्मन माने जाते थे। अब तक यह स्वीकृत हो गया था कि वे लोग जो धर्म की खोज में हैं, उनका यौनता से कोई संबंध नहीं हो सकता, और वे लोग जो यौनता में खोजते हैं, उनका आध्यात्मिकता के साथ कुछ साझा नहीं हो सकता है। ये दोनों ही भ्रांतियां हैं। काम की ओर की यात्रा भी राम की ओर की यात्रा है। वासना की यात्रा भी प्रकाश की ओर की यात्रा है। सेक्स के लिए भयानक आकर्षण भी उदात्तता की खोज है। क्योंकि मन पूरी तरह से सेक्स में लिपटा हुआ है, उसे कभी भी अपनी यात्रा पूर्ण महसूस नहीं होती। जब तक राम प्राप्त नहीं होता, जब तक उन्नति नहीं होती, उसकी खोज कभी भी समाप्त नहीं होगी। और वे लोग जो काम को दोषी ठहराते हैं और राम की प्राप्ति के लिए निकल पड़ते हैं, उनकी बौद्धिकता में भगवान की वास्तविक खोज नहीं है। यह केवल काम के नाम पर भाग्य भगाना है। वे काम से बचने के लिए राम के नाम के पीछे छुप जाते हैं।
यह इसलिए है क्योंकि उन्हें सेक्स से मौत का खौफ है, क्योंकि उनका जीवन सेक्स के बारे में लगातार उत्कंठा की स्थिति में है। वे राम के नाम को बार बार उच्चारण करके आत्मा को छुपा लेते हैं, राम राम राम, ताकि वे काम, सेक्स को भूल सकें। जब भी आप किसी आदमी को राम का नाम जपते हुए देखते हैं तो उसे ध्यान से देखें, राम के पुनरावृत्ति के पीछे काम की गुंज होगी, वहाँ यौनता की जागरूकता होती है। यदि किसी महिला को देखा जाता है तो वे माला का पटना शुरू कर देंगे, राम राम राम, अपनी माला को गति से घुमाकर और राम के नाम को जोर से बोलते हुए। उनके भीतर से काम उन पर धकेलता है और ये भाग्यशाली लोग इसे नजरअंदाज करने, डुबाने और दबाने की कोशिश करते हैं राम के नाम का जप करके। यदि ऐसा कोई साधारित्रिक तरीका होता जो किसी की जीवन को बदल सकता, तो दुनिया बहुत देर से बेहतर हो चुकी होती। धर्म प्राप्त करना इतना सरल नहीं है। अगर आप राम तक पहुंचना चाहते हैं, अगर आप उदात्त की खोज करना चाहते हैं, तो काम को जानना आवश्यक है। क्यों? उदाहरण के रूप में एक व्यक्ति का उदाहरण ले जो बॉम्बे से कलकत्ता जाना चाहता है। पहले उसने कलकत्ता के बारे में जानकारी प्राप्त की है, यह कहा है, इसकी दिशा क्या है, लेकिन अगर उसको यह भी नहीं पता है कि बॉम्बे कहाँ है कलकत्ता के साथ इसके संबंध में, तो उसका मिशन कैसे सफल हो सकता है? बॉम्बे से कलकत्ता पहुंचने के लिए बॉम्बे का ज्ञान होना अनिवार्य है। अगर मुझे यह पता नहीं है कि बॉम्बे कहाँ है, तो मेरी कलकत्ता पहुंचने के बारे में सारी जानकारी निरर्थक है। बच्चा हमेशा पहले आता है, गंतव्य हमेशा बाद में आता है। आप अब कहाँ खड़े हैं? आप कहते हैं कि आप राम की यात्रा करना चाहते हैं। अच्छा, आप कहते हैं कि आप भगवान तक पहुंचना चाहते हैं। बहुत अच्छा, लेकिन अब आप कहाँ हैं? अब आप काम में फंसे हैं, अब आप यौनता में फंसे हैं, और इसी स्थान से जहां आप अब हैं, आपको पहला कदम बढ़ाना होगा। आवश्यक है कि आप यह स्थान जानें कि आप अब कहाँ हैं। इस साधारणता को स्वीकृति करके, इस सुथिर वास्तविकता को समझकर आप भविष्य के लिए भी संभावना देख सकते हैं। जो क्या आप प्राप्त कर सकते हैं उसे जानने के लिए यह महत्वपूर्ण है कि आप पहुंचने के लिए पहला कदम उठाना आवश्यक है, क्योंकि पहला कदम दूसरे के लिए रास्ता बनाएगा और अंत में यात्रा के आखिरी कदम के लिए।
आखिरी कदम तक पहुंच क्या है।
अगर आपका पहला कदम गलत दिशा में उठाया जाता है तो आप कभी भी अपने इच्छित गंतव्य तक पहुंच नहीं सकते। आप बुजुर्गी में पहुंच सकते हैं।
और ऐसा करने के लिए अगर आप अंत में पहुंचना चाहते हैं तो काम को समझना राम को समझने से अधिक महत्वपूर्ण है। आप सेक्स को समझे बिना भगवान तक नहीं पहुंच सकते। मुझे पत्र के माध्यम से भी सूचित किया गया है कि फ्रॉयड के विचार सेक्स पर समर्थनीय और स्वीकृतियों के योग्य हो सकते हैं, लेकिन पूछा गया है कि मेरे विचार कैसे सत्य और ईमानदार माने जा सकते हैं। आप कैसे निर्धारित कर सकते हैं कि मैं ईमानदार और सत्य हूं या नहीं? इस संबंध में जो कुछ भी मैं कहूँ यह निर्णायक नहीं होगा क्योंकि मैं खुद चर्चा के विषय हूँ। यदि मैं कहूँ कि मैं ईमानदार हूँ तो यह बेहद अर्थहीन है। यह भी बेहद अर्थहीन है यदि मैं कहूँ कि मैं ईमानदार नहीं हूँ, क्योंकि उसी व्यक्ति के बारे में विवाद है जो ये कथन कर रहा है कि क्या यह व्यक्ति ईमानदार है या नहीं। तो जो भी मैं इस संदर्भ में कहूँगा वह बेहद अर्थहीन होगा, यह व्यर्थ होगा। मैं कहता हूँ, स्वयं सेक्स के साथ प्रयोग करें और यह खुद ही देखें कि क्या मैं ईमानदार हूँ या नहीं। जब आप खुद अनुभव प्राप्त करेंगे तभी आप मेरे कथनों की सच्चाई को जानेंगे। इसके लिए कोई अन्य तरीका नहीं है। उदाहरण के लिए, यदि मैं आपसे किसी तटस्थता तकनीक के बारे में बात करूं, तो आपको संदेह हो सकता है कि क्या मेरी विधि संभावनाओं है या नहीं। मेरा उत्तर उस पर संदेह होने पर होगा कि आप उस जगह पर आएं जहां आप नदी में चले जा सकते हैं। यदि मेरी सलाह आपको नदी को पार करने में मदद करने में उपयोगी होती है, तो आप जानते होंगे कि मेरा कहना ना तो बेहद ही निरर्थक है और न ही ईमानदारी की बात कर रहा हूँ। जब बात फ्रॉड की होती है तो मैं इस विशेष दोस्त को स्पष्ट करना चाहता हूँ कि बहुत संभावना है कि फ्रॉड को वह सब कुछ नहीं पता था जो मैं यहाँ बता रहा हूँ। फ्रॉड उन कुछ कवियों में से एक थे जो मानव जाति को यौन मुक्ति की दिशा में मार्गदर्शन कर रहे थे, लेकिन उन्हें किसी भी ज्ञान का कोई भी ज्ञान नहीं था कि आध्यात्मिक यौनता मौजूद है। वह ज्ञान जो फ्रॉड ने व्यवस्थित किया वह रोगी यौनता का था, उनका अनुसंधान विकृतियों के साथ था। फ्रॉड एक प्रकार के डॉक्टर थे और उनके खोजे बीमार लोगों को सिरमेर करने के रूप में उपयोग किए जा रहे थे। फ्रॉड ने सामान्य स्वस्थ यौनता का अध्ययन नहीं किया था। वह एक ऐसे शोधकर्ता थे जो बीमारी विकृति में लगे रहते थे और उनका मन प्रमुखतः इलाज उपचार पर था।
इसलिए अगर आप मेरे कहने की सत्यता को सिद्ध करने का इरादा कर रहे हैं तो आपको तंत्र दर्शन की दिशा में मुड़ना होगा। तंत्र ने सेक्स को आध्यात्मिक बनाने की प्रारंभिक कोशिशें की और हालांकि हमने हजारों वर्ष पहले तंत्र के बारे में सोचना बंद कर दिया था, खजुराहो के स्मारक और पुरी और कोणार्क के मंदिर जीवन साक्षात्कार है। क्या आपने कभी खजुराहो जाने का कल्पना किया है? क्या आपने वहां की प्रतिमाओं को देखा है? तो आपको दो अद्वितीय घटनाएं अनुभव होना चाहिए। पहला, जो भी नग्न जोड़ों की प्रतिमाएं देखते हैं उन्हें किसी भी भुगतान की भावना नहीं होगी, आप उन प्रतिमाओं में कुछ भी अश्लील या बुरा नहीं देखेंगे। और दूसरी बात यह है कि आप एक शांति की भावना अनुभव करेंगे, एक पवित्रता की भावना आपको घेरेगी, आपकी प्रतिक्रिया आपको चौंका देगी। उन प्रतिमाओं की सृष्टि करने वाले दृष्टिग्राही लोग वे थे जिन्होंने आध्यात्मिक सेक्स को गहराई से देखा और जाना था। यदि आप किसी को सेक्स के प्रभाव में देखते हैं, उसके चेहरे और उसकी आंखों में, तो वह भूदारित, भयानक पशुपंक्ति दिखाई देगा, वहां एक चिंताजनक और क्रूर वासना दिखेगी। जब एक महिला एक पुरुष को अपनी ओर आते हुए देखती है और वह यौन आकर्षण से भरा हुआ है, तो यदि वह उसके लिए प्रिय है तो भी उसमें उसे एक शत्रु देखेगी और मित्र नहीं। उसके लिए वह मनुष्य दिखाई नहीं देगा, वह नरक से एक संदेशवाहक की तरह होगा। लेकिन उन प्रतिमाओं के चेहरों पर आपको बुद्ध की महिमा का छाया, महावीर की उदार प्रतिबिंबन मिलेगा।
अगर आपको यह भय है पर शांति और।
प्रतिमाओं के चेहरों की शिल्पकला की नंगा स्वरूप से आपका बुद्धि परिचालित हो जाएगा, तो मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ, तत्काल और और किसी विलंब के बिना ही खजुराहो की ओर बढ़े। खजुराहो इस पृथ्वी पर एक अद्वितीय स्मारक है। फिर भी मौर्यवादी जैसे श्री पुरुषोत्तमदास टंडन और उनके सहयोगी इस राय पर थे कि खजुराहो की दीवारों को मिट्टी की एक परत से ढकना चाहिए, क्योंकि उनका मानना था कि इन छवियों से लोग यौन संबंध में प्रवृत्त हो जाते हैं। जब मैंने यह सुना तो मैं हैरान हो गया। खजुराहो के निर्माताओं का उद्देश्य था और वह यह था कि यदि लोग मूर्तियों के सामने बैठकर ध्यान करें तो उन्हें कामुकता से मुक्ति मिलेगी। हजारों वर्षों से इन छवियों को ध्यान के विषय के रूप में देखा गया है। यह हमारे लिए एक अद्भुत उदाहरण स्थापित करता है कि अधिक संभोगित लोगों से कहा गया था कि वे खजुराहो के मंदिरों में जाएं, मूर्तियों पर ध्यान करें, उनमें खो जाएं। हालांकि हमने सामान्य मानव अनुभव में इसी सत्य को अक्सर देखा है, हम वास्तव में इसे देख नहीं पा रहे हैं।
उदाहरण के रूप में, अगर आप किसी सड़क पर चल रहे हैं और दो लोगों को टकराते हुए देखते हैं तो आप उनकी लड़ाई देखने के लिए रुकने का आभास करते हैं। क्यों? क्या आपने कभी यह सोचा है कि आप दूसरों की लड़ाई देखकर आप क्या प्राप्त करते हैं? काम के सौंदर्य छोड़कर आप लोग आधी घंटे के लिए लोगों की लड़ाई देखने के लिए रुक जाएंगे। आप मुकाबले भी देखने जाते हैं। क्यों? शायद आपको यह मालूम नहीं है कि इसका चिकित्सात्मक प्रभाव होता है। दो आदमी लड़ते हुए देखकर जो आप में मौद्रिक लड़ाई की गहरी इच्छा है, वह पूरी हो जाती है। यह उबाल जाता है, यह बाहर किया जाता है और आप बहुत शांत हो जाते हैं। अगर कोई शांत मन के साथ व्यक्ति बराबरी करता है तो उस आंतरिक पागल मनुष्य के पागल यौनता को उपशांत करने का एक साधन है। एक आदमी ने एक मनोचिकित्सक के पास एक समस्या के साथ जाने के लिए जाना, उसे उसके बॉस के साथ बहुत चिढ़ रहा था। अगर उसके बॉस ने उससे कुछ भी कहा तो वह तत्काल क्रोधित हो जाता था और उसके बॉस को अपना जूता उतारकर मारने का ख्याल आता था। लेकिन अपने बॉस को मारने की कैसे सोच सकते हैं? क्या ऐसा को आदमी है जो किसी समय अपने बॉस को मारने का इच्छुक नहीं होता? ऐसा कर्मचारी दुर्लभ है। जिससे भी हो, उस आदमी ने अपनी बॉस को मारने का इच्छा को दबा रखा, लेकिन उसने इसके बारे में एक कॉम्प्लेक्स विकसित किया और डर है कि शायद एक दिन वह वास्तव में अपने बॉस को मार सकता है, इसलिए उसने अपने जूते घर पर ही छोड़ दिए। लेकिन उसने जूतों को भूला नहीं सकता था। जब भी उसने अपने बॉस को देखा, उसके हाथ स्वच्छंद रूप से उसके पैर की ओर बढ़ते थे। लेकिन भाग्यशाली रूप से जूते घर पर ही छोड़ दिए गए थे और उसने थोड़ा सा आराम महसूस किया क्योंकि उसने जाना था कि एक दिन उत्साह में उसने शायद एक जूता उतारकर अपने बॉस की तरफ फेंक दिया हो सकता था। लेकिन उसने जूते को सिर्फ घर पर छोड़कर ही उनसे मुक्त नहीं किया, वे उसकी अंतरात्मा पर बड़े हुए रहते थे। अगर वह किसी कलम के साथ खेल रहा था तो उसने कागज पर जूते बनाए, आवश्यकता अनुसार उसने जूते के आकार का रेखांकित किया। जूते उसके विचारों को भर गए और उसको बहुत डर था कि कभी न कभी वह अपने बॉस पर हमला कर सकता था। घर पर उसने अपने परिवार को बताया कि शायद अगर वह कार्यालय जाए तो यह बेहतर है नहीं है।
अब उसकी मानसिक स्थिति इस प्रकार थी कि उसको अपने जूतों की जरूरत नहीं थी, वह अपने बॉस को मारने के लिए किसी के भी जूतों को पकड़ सकता था। उसके हाथों ने उसके सहयोगियों के पैरों की ओर बढ़ना शुरू कर दिया था। इस समय उसके परिवार ने निर्णय लिया कि उसे एक मानवचिकित्सक के पास ले जाया जाए। और ऐसा हुआ। मानवचिकित्सक ने कहा कि उसकी बीमारी कुछ खास चिंता की बात नहीं है, यह ठीक हो सकता है। उन्होंने उसे सुझाव दिया कि उसे अपने घर पर अपने बॉस की तस्वीर लगानी चाहिए और हर सुबह उसे एक जूते से पांच बार मारना चाहिए। तस्वीर को पूजनीयता से मारना था जब वह कार्यालय जाने से पहले, और इसके अलावा उसे किसी भी प्रतिक्रिया थी, क्या बकवास है।
उस आदमी की पहली दिन को छोड़ने का।
हालांकि उसने इस विचार पर आश्चर्य अनुभव किया, उसे यह बहुत खुशी हो रही थी। तस्वीर लटक गई और उसी के अनुसार उसने प्रिय रीति आरंभ की। पहले ही दिन जब उसने तस्वीर को पांच बार मारा और फिर कार्यालय गया, उसने एक अजीब सा एहसास किया। उसे अपने बॉस पर इतना क्रोधित महसूस नहीं हुआ था जैसा उसको होता था। और दो हफ्ते के भीतर उसने अपने नियोक्ता के प्रति बहुत शिष्ट बन गया था। उसका बॉस भी ने उसमें परिवर्तन को देखा, लेकिन बेशक उसे यह पता नहीं था कि क्या हो रहा था। उसने भी अपने कर्मचारी से कहा कि उसने बहुत विनम्र, बहुत आदर्श और बहुत अच्छा हो गया है हाल ही में और जानना चाहता है कि क्या हुआ है। कर्मचारी ने जवाब दिया, कृपया मुझसे इसके बारे में मत पूछिए या सब कुछ फिर से उलट जाएगा। मुझसे बस नहीं होता। इस कहानी के पीछे सच्चाई क्या है? क्या वाकई किसी फोटो को मारकर कुछ हासिल किया जा सकता है? हाँ, फोटो को मारकर उस आदमी का उत्साह अपने बॉस को जूते से मारने का सिर्फ विघटन हो गया, मिट गया। खजुराहो, कोणार्क और पुरी जैसे मंदिरों का इस देश के हर कोने में होना चाहिए। अन्य मंदिरों में कुछ महत्वपूर्ण नहीं मिलता, उनमें कोई वैज्ञानिकता, योजना, अर्थ नहीं है। उनकी कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन खजुराहो और उनकी तरह अन्य मंदिरों की अस्तित्व पूर्ण रहती है। व्यक्ति जिसका मन यौनता के प्रति बहुत चिंतित है, वह वहां जाकर ध्यान करना चाहिए। जब वह वापस आएगा तो उसका हृदय हल्का हो जाएगा, वह शांत होगा। तांत्रिकों ने यौनता को आध्यात्मिकता में बदलने का प्रयास किया, लेकिन हमारे देश के नैतिक प्रवक्ता उन्हें सामान्य जनता तक पहुंचने नहीं देने का कारण बने रहे हैं।
ये ही वे लोग हैं जो मेरे वारंवार से बातें रोकना चाहते थे। जबलपुर लौटकर बॉम्बे में भारतीय विद्या भवन ऑडिटोरियम में मेरे भाषण के तीन दिनों बाद मुझे एक दोस्त की तरफ से एक पत्र प्राप्त हुआ जिसमें कहा गया था कि अगर मैं इन बातचीतों को जारी रखता हूँ तो मुझे गोली मार दी जाएगी। मैं उसे जवाब देना चाहता था, लेकिन यह त्रिगुणी आदमी डरपोक लगता है। उसने न तो अपना पत्र हस्ताक्षरित किया था और न ही अपना पता दिया था। शायद उसे यह डर था कि मैं पुलिस को मामला रिपोर्ट कर दूं। फिर भी अगर वह यहाँ मौजूद है तो वह अब मेरा जवाब स्वीकार करना चाहिए। यदि वह यहाँ है तो मुझे लगता है कि वह या तो दीवार के पीछे है या किसी पेड़ के पीछे। अगर वह कहीं है तो मैं उसे यह कहना चाहता हूँ कि मैं धमकी की रिपोर्ट नहीं करने वाला हूँ, लेकिन उसे अपना नाम और पता देना चाहिए ताकि मैं उसे कम से कम एक जवाब भेज सकूँ। लेकिन अगर उसे इतना भी साहस नहीं है तो मैं उसे यहाँ पर मेरा जवाब दूंगा। वह ध्यान से सुनना चाहिए। शायद उसको इस बारे में ज्ञान नहीं है, लेकिन पहले वह मुझे गोली मारने में इतना जल्दी नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि गोली की गूंथन के साथ मैं जो कुछ कह रहा हूँ वह शाश्वत सत्य बन जाएगा। अगर यीशु को क्रूस पर नहीं चढ़ाया गया होता तो दुनिया ने उसे बहुत पहले ही भूल जाता। एक प्रकार से पीड़ा यीशु के लिए लाभकारी रही थी। लेखक जॉर्ज गुजेट कहते हैं कि यीशु ने अपनी खुद की क्रूसिफिकेशन की योजना बनाई थी। यीशु खुद को क्रूसीफाई करना चाहते थे क्योंकि तब जो कुछ भी उन्होंने प्रचारित किया था वह सदियों तक जीवित सत्य बन जाता और करोड़ों लोगों के लाभकारी होता। यह संभावना है। यूदा, जिसने तीस सिक्के के लिए यीशु को बेचा था, वह उनके सबसे प्रिय शिष्यों में से एक थे। यह यकीनी नहीं है कि जो ने इतने वर्षों यीशु के साथ बिताए हों, वह उसे इतनी कम मात्रा में बेचेगा। यदि यीशु ने सुझाव नहीं किया होता कि वह इसे करे, यदि यीशु ने खुद इसे सुझाव दिया हो कि वह जैन नहीं बल्कि 300 मिलियन जैन हो सकते थे अगर महावीर को क्रूस पर चढ़ाया जाता।
दुनिया में तीन मिलियन पक्ष बदले और।
लेकिन महावीर ने शांति से अंत किया। उसने शायद कभी इस बारे में सोचा नहीं कि वह क्रूस पर मरना चाहते हैं। किसी ने उस पर प्रयास नहीं किया और न ही उसने खुद इसे व्यवस्थित करने की कोशिश की। यह न तो बुद्ध हुए थे, न मोहम्मद, न राम, न कृष्ण, न महावीर, बल्कि यीशु थे जो क्रूस पर चढ़ाए गए थे और आज दुनिया का आधा हिस्सा ईसाई है और पूरी दुनिया कभी न कभी ईसाई बन सकती है। यह क्रूसीफिकेशन का एक उज्ज्वल पहलू है।
इसलिए मेरा कहना है कि मेरे दोस्त को मुझे मारने के लिए बहुत ज्यादा जल्दी में नहीं होना चाहिए, अन्यथा वह अपने शेष जीवन के लिए अपने कर्म का पछतावा करेगा। दूसरी बात यह है कि उसे इस बारे में बहुत चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मेरे पास बिस्तर में मरने का कोई इरादा नहीं है। जब उचित समय आएगा तो मैं यह सुनिश्चित करने के लिए अपनी कोई भी प्रयास करूंगा कि कोई भी मुझ पर गोली मारे। वह जल्दी नहीं होना चाहिए, मैं खुद इसे व्यवस्थित करूंगा। जीवन उपयोगी है, लेकिन जब कोई हत्या होती है तो मौत भी उपयोगी हो जाती है। एक गोली से भरी मौत अक्सर वह कर सकती है जो जीवन नहीं कर सकता। लोग हमेशा इसी गलती को दोहराई हैं, जिन्होंने सुकरात को जहर दिया, जिन्होंने मंसूर को मारा, जिन्होंने यीशु को क्रूस पर चढ़ाया। ये सभी बच्चों के कृत्य थे, सभी अपने आप गर्भपात हो जाने वाले थे। और हाल ही में भी जिन्होंने गांधी पर गोलियां चलाईं, उन्हें यह ज्ञान नहीं था कि गांधी के अनुयायियों में से कोई भी उनकी याद को इतनी सफलता से बढ़ावा नहीं कर सकता था जितनी उसने अपने हत्यारे के क्रिया के द्वारा किया। जब गोलियों से गोली मारी जाती है तो कभी-कभी मौत वह कार्य कर सकती है जो जीवन नहीं कर सकता है। सुकरात के लिए जहर तैयार हो रहा था, तब कुछ उसके दोस्तों ने पूछा कि उसके शरीर का उपचार बाद में कैसे किया जाएगा। क्या यह दहन किया जाएगा या दफन किया जाएगा या कुछ और, उन्होंने पूछा। सुकरात मुस्कराए और कहा, मूर्ख लोग, तुम्हें नहीं पता, लेकिन तुम मुझे कभी भी दफन नहीं कर पाओगे। मैं जितना कि तुम सभी को नहीं मरूंगा। यह जादू यह है कि मैंने मौत का चयन किया है केवल हमेशा के लिए जीने के लिए। तो मेरे दोस्त, अगर वह यहाँ है तो बेवकूफ़ी से कार्रवाई नहीं करनी चाहिए, अन्यथा उसे जल्दी ही अपने आप को हारने वाला पाएगा। मुझे कोई नुकसान नहीं होगा, मैं उन लोगों में से एक नहीं हूँ जिन्हें गोलियां नष्ट कर सकती हैं। मैं उन लोगों में से एक हूँ जो गोलियों के बावजूद जिंदा रहेंगे। वह मुझे जल्दी से मारने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। उसे चिढ़ाने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं यह सुनिश्चित करने के लिए अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि मैं बिस्तर में नहीं मरता। उस प्रकार की मौत अनुपयुक्त है। वह प्रकार की मौत निरर्थक मौत है। और उसे यह भी याद रखना चाहिए कि चिट्ठी पर हस्ताक्षर करने में डरने की कोई आवश्यकता नहीं है, पता देने में डरने की कोई आवश्यकता नहीं है।
अगर मुझे यह यकीन है कि कोई साहसी और तैयार आदमी है जो मुझ पर गोली मार सकता है, तो मैं किसी को सूचित किए बिना ही मुलाकात रखूंगा ताकि बाद में उसे संलग्न नहीं किया जा सके। लेकिन इस आदमी के बारे में कुछ बहुत अजीब नहीं है। उसने यह लिखा कि उसको धर्म की सुरक्षा करने का एहसास था। उसने लिखा क्योंकि उसको लगा कि मैं धर्म को नष्ट करना चाहता हूँ और उसे धर्म को पुनर्स्थापित करना है। उसके इरादे कभी भी दुराचार नहीं थे। उसकी भावनाएं बहुत सांत्वना भरी और धार्मिक लोग विश्व की भावनाओं के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं।
ऐसे ताकियाकार धार्मिक के लिए बहुत।
उनके इरादे बहुत अच्छे हो सकते हैं, लेकिन उनकी समझ बहुत ही कमजोर है। युगों से इस प्रकार के आत्मसमर्पित लोग और उनके समर्थन में जैसे ही सत्य का पूरा विकास घेरा जाता है और इसी तरह से ज्ञान को दबाया गया है, अज्ञान व्यापक है। हम अंधकार में खोज रहे हैं, हम अज्ञान की अंधेरी रात में खो गए हैं और हमारी अंधकार में इन नैतिक प्रवक्ताओं ने ऊंचे मंच बनाए हैं जिनसे वे हमें उपदेश देते हैं। लेकिन यह भी सत्य है कि जब हमारे जीवन में सत्य की किरण चमकना शुरू होता है तो इन ताकियाकार धार्मिक लोगों को बेरोजगार हो जाएगा। जब हम भगवान के साथ जीवन संबंध बना सकते हैं, जब हमें समाधि का ज्ञान होता है, जब हमारा सांसारिक सामान्य जीवन दिव्य जीवन में परिणाम होने लगता है, तब इन नैतिकवादियों और प्रवक्ताओं के लिए कोई काम बचता नहीं है। प्रवक्ता को फायदा तब है जब लोग अंधकार में खोने लगते हैं। एक डॉक्टर तब की आवश्यकता होती है जब लोग बीमार होते हैं, लेकिन डॉक्टर अनावश्यक होते हैं अगर लोग बीमार होना बंद कर देते हैं। नैतिक वाक्यबद्धता की तरह चिकित्सा व्यापार भी आंतरिक संघर्ष पर आधारित है, क्योंकि डॉक्टर की आजीविका लोगों के बीमार होने पर निर्भर है। एक डॉक्टर रोगियों का उपचार बाह्यिक रूप से करता है, लेकिन अंतर्निहित रूप से उम्मीद है कि वे बीमार पड़े। और जब एक महामारी होती है तो वह ईश्वर का धन्यवाद करता है कि उसे व्यापार मिला। मैंने एक कहानी सुनी है। एक रात एक समूह के दोस्त एक बड़े पार्टी में थे। पीने खाने वे सुबह के उज्जवल समयों तक आनंद करते रहे। जब वे अपने रास्ते करने लगे, होटल के मालिक ने अपनी पत्नी से कहा कि उसे भगवान धन्यवाद देना चाहिए जिसने उन्हें इतने अच्छे ग्राहक भेजे हैं।
अगर ऐसी भगदड़ जारी रही तो वे धनी हो जाएंगे, उन्होंने अपनी पत्नी से कहा। मालक, जब वह बिल भर रहा था, ने उद्यमपति से अपने व्यापार की समृद्धि के लिए प्रार्थना करने के लिए कहा ताकि वे फिर से आ सकें। मालिक ने पूछा, वैसे आपका व्यापार क्या है साहब? मैं एक अंगूठा चाप का काम करने वाला हूँ, उसने कहा। मेरा व्यापार सबसे ज्यादा तब समृद्धि होता है जब लोग मरते हैं। उसी प्रकार एक डॉक्टर का व्यापार लोगों को ठीक करना हो सकता है, लेकिन ज्यादा लोग बीमार होते हैं तो उसकी कमाई भी ज्यादा होती है। अंदरूनी रूप से उम्मीद होती है कि उसका रोगी बहुत जल्दी ठीक नहीं होता, और ऐसा होता है कि रोगियों को ठीक होने में समय लगता है, विशेषकर धनी लोग। गरीब रोगी तेजी से ठीक हो जाते हैं क्योंकि डॉक्टर को गरीब लोगों की लंबे समय तक बीमार रहने से अधिक कमाई नहीं होती। लाभ धनी ग्राहकों से होता है और इसलिए वह धनी लोगों को ठीक करते समय धीरे-धीरे बढ़ता है। वैसे भी धनी लोग हमेशा अच्छा नहीं रहते, वे डॉक्टर की प्रार्थनाओं का उत्तर हैं। प्रवक्ता भी उसी श्रेणी में है। ज्यादा लोग अनैतिक होते हैं, अधिसामाजिक तत्व होते हैं, अनार्की फैलती है, उसका मंच उतना ही ऊंचा होता है क्योंकि तब उसकी और भी आवश्यकता होती है कि वह लोगों को अहिंसा का पालन करने, सत्य का पालन करने, ईमानदारी से व्यवहार करने, इस नियम का पालन करने, उस नियम का पालन करने और इसी तरह के नियमों का पालन करने की आदत डालें। यदि लोग धार्मिक, संयमित, अनुशासित, शांत, ईमानदार और पवित्र होते तो प्रवक्ता का व्यापार समाप्त हो जाता। और भारत में इससे भी अधिक कहाँ पर दुनिया के किसी भी स्थान से इतने सारे प्रवक्ता और ताकियाकार धार्मिक नेता है।
किसी को यह धारित
करना नहीं चाहिए कि हम एक गहरे धार्मिक जनता है क्योंकि हमारे पास इतने सारे संत और गुरु हैं। यह एक तथ्य है कि हम आज दुनिया के सबसे अधार्मिक और अनैतिक देशों में से एक हैं। इसी कारण हमारे देश में इतने सारे प्रवक्ता स्वर्ण अवसर पा रहे हैं। प्रवचन हमारी राष्ट्रीय छवि बन गया है। मेरे एक दोस्त ने मुझे एक अमेरिकी पत्रिका से एक लेख भेजा। उसने मुझसे उसमें उसने देखा गया कि उसमें एक कमी है के बारे में अपने राय पूछी। यह एक हास्यपूर्ण लेख था जिसमें कहा गया था कि किसी भी देश की राष्ट्रीय चरित्र को उस देश के एक आदमी को नशे में देखकर जाना जा सकता है। अगर कोई डचमैन नशे में चढ़ता है तो लेखन में कहा गया था कि वह खाने पर चढ़ जाएगा और भोजन स्थान से बाहर नहीं निकलेगा, उसे पीने के ही तुरंत दो तीन घंटे तक खाते हैं।
अगर कोई फ्रेंचमैन पीता है तो वह बेचैन हो जाता है, उसे गाना और नृत्य करना होता है। अगर कोई इंग्लिशमैन बहुत नशे में चला जाए तो वह एक कोने में बैठ जाएगा और अपने आप में ही रहेगा। एक इंग्लिशमैन सामान्यतः चुपचाप रहता है और जब वह नशे में चला जाता है तो वह और भी शांत हो जाता है। ऐसे हैं विभिन्न राष्ट्रीयताओं के लोगों के विशिष्ट प्रतिक्रियाएं लेख के अनुसार। लेकिन भूल से या अज्ञान से उसमें भारतीय का कोई उल्लेख नहीं था। मेरे दोस्त ने पूछा कि उस भारतीय व्यक्तित्व के बारे में आपकी क्या राय है। उसने मुझसे पूछा कि एक भारतीय अत्यधिक पीने पर क्या होगा। मैंने उसे लिखा कि जवाब पहले से ही विश्व प्रसिद्ध है। जब एक भारतीय नशे में चढ़ता है तो उसे तुरंत प्रवचन देना शुरू हो जाता है। यह हमारा राष्ट्रीय चरित्र है। इन प्रवक्ताओं, संत, साधुओं और गुरुओं की इस अविनाशी पंक्ति ने एक व्यापक बीमारी की निशानी है। यह एक महान अनैतिकता का संकेत है। और सबसे अजीब बात यह है कि उनके हृदय के हृदय में इनमें से कोई भी इच्छा नहीं करता कि अनैतिकता समाप्त हो, इस बीमारी को समाप्त किया जाए, क्योंकि यदि और जब यह ठीक होता है तो प्रवक्ता को अब और जेला नहीं जाएगा। उनकी आंतरिक तृष्णा है कि बीमारी जारी रहे, रोग बढ़ता रहे। इस बीमारी को अविरल रूप से जारी रखने का सबसे सरल तरीका जीवन के बारे में एक सर्वव्यापी ज्ञान की विकास को नियंत्रित करना है और लोगों को जीवन के गहरे और महत्वपूर्ण पहलुओं को समझने की इच्छा करने से डरने के लिए डराना। और इसके बिना ही इन गहराइयों, प्रकाशमय पहलुओं को न समझने की अज्ञानता है जो स्वच्छंद रूप से अनैतिकता, विशेषत व्यभिचार और भ्रष्टाचार का कारण है। यदि लोग इन गहराइयों को पहचानने और जानने का प्रयास कर सकते हैं तो धार्मिकता और इसके पश्चात्तापी दोषों का समाधान एक-एक करके होना शुरू हो जाएगा। मैं आपकी ध्यान इस तथ्य की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ कि यौन संबंध जीवन का वह पहलू है जो अनैतिकता के लिए सबसे ज्यादा जिम्मेदार है। यह हमेशा ही मनुष्य में विकृति, विशेषता और उबाऊपन के लिए सबसे मौलिक और प्रभावशाली कारण रहा है और इसलिए धार्मिक नेताएं कभी इस पर चर्चा करना नहीं चाहते। मेरे एक और दोस्त ने एक संदेश भेजा है कि कोई भी संत या गुरु कभी भी यौन संबंधों पर बात नहीं करता है। उसने लिखा है कि मेरे पर उनका उच्च सम्मान यौन पर मेरे विचारों के कारण कम हो गया है।
मैं उसे कहना चाहता हूँ कि मुझ पर आपको किसी समय के लिए भी सम्मान रखने की कोई आवश्यकता नहीं थी, और अगर रखा भी था तो यह आपकी गलती थी। मेरे से सम्मान क्यों चाहिए था? आपका इरादा क्या था? मैंने कभी आपसे सम्मान के लिए कहा था? अगर आप मुझे सम्मान दे रहे थे तो यह आपकी गलती थी। अगर आप अब भी उस प्रवृत्ति में नहीं हैं तो यह आपका विशेषाधिकार है। मैं कोई महात्मा नहीं हूँ और मुझे महात्मा बनने की इच्छा भी नहीं है। अगर मेरी किसी प्रकार की इच्छा होती कि मैं महात्मा या गुरु बनूं, तो मैंने कभी पहले ही इस विषय को चयन नहीं किया होता। एक आदमी कभी भी महात्मा नहीं बन सकता अगर उसने अपनी वार्ता के लिए विषयों का बुद्धिमत्ता से चयन नहीं किया है। मैंने कभी महात्मा नहीं बना, मैं महात्मा नहीं हूँ और मुझे निश्चित रूप से महात्मा बनने का इरादा भी नहीं है। वह इच्छा खुद एक सूक्ष्म, शुद्ध अहंकार का परिचायक है। मैं एक आदमी हूँ और इससे मेरे लिए बहुत अच्छा है। क्या इसमें कुछ भी कमी नहीं है? बस एक आदमी होना ही तो काफी है। क्या एक आदमी बिना दूसरों की कंधों पर सवार होकर, दूसरों पर अपनी आत्मा थोपकर, बिना किसी प्रकार के शक्ति हासिल महानता की आकांक्षा है?
मुझे मानवता में किए खुद को प्रकट कर।
मैं एक अधिक महान व्यक्ति को देखना चाहता हूँ। क्या मनुष्यता के पूर्ण माप में पहुंचना महानता नहीं है? हर व्यक्ति महान बन सकता है, हर व्यक्ति महानता में समर्थ है। महात्माओं और गुरुओं के दिन गए हैं, उनकी आवश्यकता और नहीं है। एक महान मानवता अत्यंत आवश्यक है, घड़ी की आवश्यकता है एक महान मानवता की। कई महान व्यक्तियां हुई हैं, लेकिन हमने उनसे क्या प्राप्त किया है? आवश्यकता है महान व्यक्तियों की नहीं, बल्कि महान मानवता की, एक और अधिक मानवता की। कम से कम एक व्यक्ति आशंकित है, कम से कम एक व्यक्ति को यह मालूम है कि मैं एक महान व्यक्ति नहीं हूँ। इस आदमी की आशंका में एक बड़ी राहत है। उसने मुझे महात्मादों के लिए प्रलोभित करने के लिए लिखा है। उसका कहना है कि अगर मैं ऐसे विषयों पर चर्चा करना बंद कर दूं तो मैं एक महान गुरु बन सकता हूं। अब तक महात्माओं और गुरुओं ने इस प्रकार के पैसे आने वाले उपायों से फुसला जाता था और इसके परिणामस्वरूप वे महात्माओं और उनकी महात्मदों के लिए हानिकारक साबित होने वाले विषयों पर चर्चा नहीं करते थे। अपने सिंहासनों को बचाने की चिंता में उन्हें कभी भी नहीं चिंता थी कि वे कितने लोगों को हानिकारक प्रभावित कर रहे थे। मेरी उच्चता को लेकर मैं चिंतित नहीं हूँ। मेरा इसके बारे में सपना नहीं है, मेरे पास इसके लिए कोई योजना नहीं है।
उल्टा, मुझे चिंता है कि कभी-कभी कोई मुझे किसी दिन महात्मा बना देना चाहता हो। इन दिनों गुरुओं और महात्माओं की कमी नहीं है और उनके रूप में माना जाने के लिए सही पोज अपनाना बहुत महत्वपूर्ण है। यह हमेशा से ऐसा ही रहा है। लेकिन मुद्दा का मुद्दा यह है कि महत्वपूर्ण नहीं है महात्माओं की उपलब्धता, बल्कि एक सत्यपूर्ण व्यक्ति कैसे विकसित हो सकता है। हम उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए क्या कर सकते हैं? हम उस कार्य को कैसे लागू कर सकते हैं? मैं भरोसा और यकीन रखता हूं कि हमने जो चर्चा की है वह आपका मार्गदर्शन करेगी जिस पथ पर चलने के लिए जो उन बाधाओं को तोड़ने में आपको मदद कर सकता है जो एक सत्यपूर्ण व्यक्ति के विकास के रास्ते में है। एक पथ दिखाई देता है, आपके कामुकता का चरणानुरूप रूप में संभावना है। आपका सेक्स आपका समाधि बन सकता है। अब जैसे कि तुम आज हो, तुम अपनी कामुकता हो, तुम अपनी आत्माएं नहीं हो। तुम आत्माएं बन सकते हो, लेकिन केवल अपनी कामुकता के चरणानुरूप रूप में प्रतिस्थापन से। तभी ही तुम्हारा ईश्वर की ओर यात्रा शुरू हो सकती है। मुझसे कई ऐसे समान प्रश्नों ने भेजे गए हैं, इसलिए मुझे कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की पुनः समीक्षा करने का अनुमति दो। मैंने कहा है कि तुम्हें समाधि के झलक की एक सतत जागरूकता के लिए प्रयासशील रहना चाहिए यौन संबंध में। एक कोशिश करनी चाहिए कि वह बिंदु, वह समाधि की झलक को ग्रहण करे जो यौन संबंध के बीच विद्युत प्रभा की तरह चमकती है, जो एक सेकंड के लिए विलोद्विस्प की भांति चमकती है और फिर गायब हो जाती है। तुम्हारा प्रयास यह होना चाहिए कि उसे जानो, उससे मिलो, उसे पकड़ो। यदि तुम एक बार भी उस समय पूर्ण रूप से संपर्क बना सकते हो तो उस समय तुम यह जान लोगे कि तुम एक शरीर नहीं हो, तुम शरीर रहित हो। उस छोटे समय के लिए तुम शरीर नहीं हो, उस समय तुम कुछ और में परिणाम होते हो, शरीर पीछे छोड़ दिया जाता है और तुम आत्मा अपने असली स्वरूप में बदल जाते हो। अगर तुम्हें उस महिमा की झलक होती है तो तुम उसे अनुसरण कर सकते हो, ध्यान के माध्यम से, ध्यान के माध्यम से उससे गहरा और स्थायी संबंध स्थापित करने के लिए। तब समाधि का मार्ग तुम्हारा हो जाएगा। और जब यह तुम्हारे ज्ञान और जीवन का हिस्सा बन जाएगा तो कामुकता के लिए और कोई जगह नहीं रहेगी।
एक और दोस्त को इस बारे में चिंता है कि यदि हम इस प्रकार से सेक्स को छोड़ दें तो हमारी नस्ल, हमारी सारी जाति को क्या होगा।
यह कहना यदि सभी साधना।
संभव है कि जो बच्चे अब पैदा हो रहे हैं वे ऐसे होंगे ही नहीं। वर्तमान निर्जनन की प्रक्रिया बिल्कुल ठीक है जब बात बिल्कुल कुत्ते, बिल्कुल बिल्कुल और अन्य जानवरों की प्रजनन की हो, लेकिन यह मानव के लिए अच्छा नहीं है। यह प्रजनन की कैसी दृष्टिकोण है? यह कैसी बिना सोचे समझे बच्चों की उत्पत्ति है? यह प्रकार का समूह अकस्मात प्रजनन उदासीन है, यह बेकार है। और हमारी भीड़ कितनी विशाल हो गई है। हमारी जनसंख्या इतनी अविश्वसनीय रूप से बढ़ रही है कि अगर इसे समय पर नहीं रोका जाता है तो वैज्ञानिक कहते हैं कि सौ वर्षों में तो आपके पैरों को हिलाने के लिए भी जगह नहीं होगी। सौ वर्षों में आप हमेशा किसी प्रकार की मेला में महसूस करेंगे। जहां भी देखें आपको लगेगा कि कहीं एक सभा चल रही है। सभा बुलाना अनावश्यक होगा। इस विशेष मित्र का सवाल बहुत उपयुक्त है। उससे पूछा जा सकता है कि यदि ब्रह्मचर्य सामान्य हो जाए तो बच्चे कैसे पैदा होंगे। मैं उसे एक और समझाने वाला हूँ और आपको भी ध्यान देना चाहिए, बच्चे ब्रह्मचर्य से पैदा हो सकते हैं, लेकिन पूरे उद्देश्य और बच्चों की उत्पत्ति का अर्थ एक नया परिमाण होगा। काम को प्रजनन के लिए वाहन नहीं है, ब्रह्मचर्य ही एकमात्र माध्यम है जो विवेकपूर्ण है। जैसा कि अब है, एक बच्चे का जन्म यात्रा है। आप किसी अन्य मोटिव के साथ यौन संबंध में जाते हैं, बच्चे बस होते हैं। बच्चे अनाकस्मिक मेहमान होते हैं और आप उन बच्चों के लिए उतना ही प्रेम कर सकते हैं जितना आप अनपेक्षित आगंतुकों के लिए करते हैं। और अनाकस्मिक आगंतुकों के साथ कैसे व्यवहार किया जाता है? आप उनकी सुखद चीजों के लिए बिस्तर तैयार करते हैं और उन्हें खाना परोसते हैं, आप उन्हें शिष्टाचार से सलामी देते हैं और आप उन्हें आत्मसमर्पण से पूछते हैं, लेकिन सब कुछ शिष्टाचार के लिए किया जाता है, आंतर में कोई प्रेम भावना नहीं है। आपका स्थिति सोच यही है, ये बोर कब चलेंगे? तुम अनचाहे बच्चों को उसी तरह से व्यवहार करते हो, बस इस कारण कि तुमने उन्हें सच्चे में पहले ही चाहा नहीं था। तुम कुछ और की तलाश में थे, वे केवल उपोत्पाद थे। आज के बच्चे उत्पाद नहीं हैं, वे उपोत्पाद हैं। वे निर्मित नहीं होते, वे जैसे कि मक्का के साथ छिलके के रूप में सेक्स के साथ आते हैं।
और इसलिए पूरी दुनिया ने इन घटनाओं से सेक्स को बचाने की कोशिश की है। इस दृष्टिकोण से जन्म नियंत्रण विकसित हुआ, अस्वाभाविक सहायताएं बनी ताकि हम सेक्स का आनंद ले सकें और उसी समय बच्चों से सुरक्षित रह सकें। इस सोखी बुराई से मनवाद को उबारने के लिए यात्रा की गई है। प्राचीन आयुर्वेदिक ग्रंथों में भी इस विषय पर चिकित्सा उपायों का उल्लेख है। आज के आत्मशुद्ध वैज्ञानिक भी उसी चीज से चिंतित हैं जो तीन हजार वर्ष पहले आयुर्वेदिक विद्वानों को चिंतित करती थी। क्यों? मनुष्य इस अनुसंधान पर क्यों केंद्रित है? बच्चे तूफान उत्पन्न करते हैं, बच्चे चीजों के बीच में आ जाते हैं, बच्चे जिम्मेदारी का बोझ लाते हैं और जन्मदात्री की दिशा में भी खतरा होता है। पुरुष भी बच्चे नहीं चाहते। एक पुरुष चाहे तो बच्चे हो सकते हैं, लेकिन यह उसके बच्चों से प्यार करने के लिए नहीं है, बल्कि यह उसके धन से प्यार करने के लिए है। जब एक पुरुष को एक बच्चा चाहिए तो यह मत धोखाधड़ी में रहने के लिए नहीं है कि उसकी आत्मा एक पुत्र के लिए बेताब हो, एक नए और निर्दोष मानव जीवन के लिए। उसने अपने मेहनत से अपनी संपत्ति को बढ़ाया है। कौन जानता है कि उसकी मौत के बाद यह किसके हाथ में गिर सकता है। उसकी संपत्ति को बचाने के लिए अपने खून से जन्मे हुए एक उत्तराधिकारी की आवश्यकता है ताकि वह अपनी संपत्ति को बचा सके, अपने खजाने का आनंद ले सके। किसी को भी बच्चा बच्चे के लिए नहीं चाहिए। हम खुद को उनसे बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वे बस खुद ही आते हैं। ये उत्पाद सेक्स के द्वारा होने वाली स्पष्ट है। वे बीमार हैं, वे कमजोर हैं, वे दुर्बल हैं, उनमें चिंता भरी है। बच्चे ब्रह्मचारियों द्वारा भी जन्म ले सकते हैं, लेकिन वे सेक्स के आकस्मिक उपोत्पाद नहीं होंगे। जब यह होगा तो सेक्स बच्चों को उत्पन्न करने के लिए साधन होगा, लेकिन यह खुद में एक उद्देश्य नहीं से अद्वितीय चेतना की स्थिति तक पहुंचते हो।
जब तुम सेक्स के माध्यम होगा।
जब तुमने ब्रह्मचर्य को प्राप्त किया है, दिव्य से संयोजन की स्थिति को प्राप्त किया है, तब तुम्हारा बच्चा एक सच्चा उत्पाद होगा, वह वास्तव में एक सृष्टि होगा। लेकिन अब तक मानव की उत्कृष्ट मानसिकता ने उसे बच्चों से बचाने और फिर भी सेक्स का पूरा आनंद लेने की कोशिश करने में समर्थ बनाने पर ध्यान केंद्रित किया है। प्रयास उल्टी दिशा में किए जाने चाहिए, लेकिन हम फिर भी चाहते हैं कि हम दिल्ली के पालम हवाई अड्डे पहुंचने के बाद भी अपनी स्थिति में रहें। क्या तुम मेरा मत समझ रहे हो?
यदि ब्रह्मचर्य फैल जाए तो हमारी उत्पन्नता आध्यात्मिक दिशा में लगा सकती है। वर्तमान में धक्के की दिशा में है। बच्चों की बच्ची से नफरत करो और सेक्स का आनंद सेक्स के लिए ही करो। मैं इस व्यक्ति से यह भी पूछना चाहता हूँ कि वह दुनिया को ब्रह्मचर्य से बचाने की इतनी चिंता क्यों कर रहा है। उसे इतनी चिंता है कि लोग ब्रह्मचर्य में आ जाएंगे तो बच्चों का जन्म रोक देंगे और दुनिया को खत्म कर देंगे। मेरे दोस्त, जैसा कि अब हालत है, लोग ब्रह्मचर्य में आने का संभावना नहीं है। और जब तक यह क्रूर, चेतन और विचित्र सेक्स के प्रति उपेक्षा बनी रहेगी, तब तक ऐसा ही रहेगा। नहीं मेरे दोस्त, उस ओर से दुनिया को।